Hello friends, welcome to our YouTube channel endgame SSC. और आज हम अपनी इस रीजनिंग ड्राइव में बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर को करने जा रहे हैं, जिसका नाम होगा FIGURE SERIES। इस चैप्टर को लेके काफी स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम रहती है, क्योंकि ये अभी रिसेंट में ही 2021-22 के एग्जाम्स में एसएससी के अंदर काफी, आ, अच्छे वे से पूछा गया है, काफी अच्छे क्वेश्चंस को इसमें इन्वॉल्व किया गया है। ठीक है, कुछ एक पैटर्न्स हैं जो हमने इसमें आपको करवाने की कोशिश की है। मेरे ख्याल से अगर आप इस वीडियो को अच्छे से देख लेते हैं तो I think according to me 99% question आप इस चैप्टर से रिलेटेड आराम से कर लेंगे। ठीक है, इसमें माइन्यूट से माइन्यूट डिटेल से लेके मैंने इसमें हाई लेवल तक के क्वेश्चन सारे रखे हैं और SScpreviousyear में जितने भी अच्छे क्वेश्चन इस टॉपिक से आए हैं उनको इस वीडियो में कवर किया गया है। ठीक है, तो अपनी वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ में। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा। ठीक है, तो इसमें आपको क्या करना रहता है, जिन भी स्टूडेंट्स को FIGURE SERIES के बारे में नॉलेज नहीं है मैं उनको थोड़ा बेस बता देता हूं। पहले आपके सामने ये चार फिगर दी जाती है। एक ये जैसे, आ, ये फर्स्ट फिगर होगी आपकी, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ। आपको फिफ्थ फिगर बतानी है इनमें से कौन सी होगी, ये होगी या ये होगी या ये या ये। ठीक है, तो इस तरीके से आपको फिफ्थ फिगर को फाइंड आउट करना रहता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि हमारी फिफ्थ फिगर इसमें क्या होगी। तो इसमें बहुत सारे मेथड्स आपको यहां वहां सीखने को मिलेंगे। हम करेंगे इसमें सबसे बेसिक मेथड जिससे आपको फास्टेस्ट आप इस क्वेश्चन को कर ले जाएं। ठीक है, एम हम ऐसा ही मेथड को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। तो बहुत सारे तरीके हैं, हम इनको पहले बेस से सीखने की ट्राई करते हैं कि हम बेसिक कैसे कर सकते हैं। देखो, जब भी ऐसे क्वेश्चन आपके सामने आए तब आपको कैसे डील करना है, यहां आपको देखना है ऑप्शंस के अंदर जाके। ठीक है, आपको देखना है ऑप्शन में कौन सी वैल्यू जो है वो, अ, कौन सा एलिमेंट है। मैं इनको एलिमेंट्स बोल रहा हूं, ठीक है, इनको एलिमेंट्स बोल रहा हूं, इनको मैं पोजीशन बोल रहा हूं, first, second, third, fourth, fifth, six, ऐसे पोजीशन का नाम दे रहा हूं। ठीक है, अब आपको देखना है इसमें कि कौन सी पोजीशन, कौन सा, अ, पोजीशन पे नंबर बार बार चेंज हो रहा है। जैसे अगर आप सपोज करो आप यहाँ पे इसको पूरा पूरा सोल्व कर, कर रहे हैं कि यहाँ क्या आएगा, यहाँ क्या आएगा, यहाँ क्या आएगा, यहाँ क्या आएगा, यहाँ क्या आएगा और यहाँ क्या आएगा, तो ये एक रॉन्ग वे है क्वेश्चन को सोल्व करने का। ठीक है, क्योंकि इससे आपका टाइम भी वेस्ट होगा, इससे आप सभी छह एलिमेंट्स को सोल्व कर रहे हो, सभी छह एलिमेंट्स की पोजीशन को डिसाइड करने में आप टाइम भी वेस्ट कर रहे हो। तो आपको इस तरीके से क्वेश्चन को डील नहीं करना है। क्वेश्चन करना कैसे है वो हम इस क्वेश्चन में देखते हैं। देखो यहाँ पे अगर आप इस पर्टिकुलर पॉइंट को देखते हैं, ये यहाँ भी आया है, यहाँ भी आया है, यहाँ भी आया है, तो अगर आप इस पोजीशन को सोल्व करते हैं, फोर्थ पोजीशन को अगर आप सोल्व करते हैं, तो आपको कुछ बहुत ज्यादा बेनिफिट नहीं होने वाला क्वेश्चन को सोल्व करके, ठीक है। तो बेनिफिट कैसे होगा वो हमें देखना है कि कौन सा अपन ऑप्शन एलिमिनेट करें, कैसे अपन ऑप्शन एलिमिनेट करें कि हमारा क्वेश्चन जल्दी से जल्दी सोल्व हो जाए। तो देखो यहां देखो सी लिखा हुआ है, यहां सी, यहां ऊपर एरो और ये डी। मैं इस सी की पोजीशन डिसाइड करता हूं कि यहां पे सी आएगा, इस इस पर्टिकुलर प्लेस पे, इस पर्टिकुलर प्लेस पे सी आएगा, सर्कल आएगा, क्या आएगा यहाँ पे। इस पोजीशन को हम सोल्व करते हैं, इस पर्टिकुलर पोजीशन को हम सोल्व करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। जब भी, अब आप मेथड सुन लीजिए, देखिए जब भी इस पोजीशन को हमें सोल्व करना है तो हमें सेकंड फिगर से स्टार्ट करना है, ठीक है। आप आराम से इस वीडियो को देखो, बिल्कुल आराम से आपको ये चीजें सुननी है। पहले दो तीन क्वेश्चन में आपको समझने का है, उसके बाद में आपसे एक भी क्वेश्चन जो है आपका नहीं फंसेगा। इस चैप्टर के रिगार्डिंग आपसे 99.9% क्वेश्चन आप आराम से करेंगे। देखो आपको देखना है सेकंड फिगर को, सेकंड फिगर में ये आठ कहां से आया है। देखो स्टार्टिंग में मैं आपके लिए नंबरिंग कर देता हूं ताकि आपके लिए क्वेश्चन इजी हो जाए, मतलब थोड़ा सा जिन बच्चों को तकलीफ होती है सोच पाने में, मैं स्टार्टिंग के दो तीन क्वेश्चन में आपको नंबरिंग करके दिखा। First, second, third, fourth, fifth, sixth. मैंने क्या किया, एलिमेंट्स को नंबर दे दिया, ठीक है, मैंने एलिमेंट्स को नंबर दे दिया। अब देखो सेकंड फिगर में जो फर्स्ट पोजीशन है, सेकंड फिगर में जो फर्स्ट पोजीशन है उस पे कौन आ रहा है, उस पे कौन आ रहा है, सिक्स्थ आ रहा है, ठीक है। देखो सिक्स्थ, सिक्स्थ फिगर जो है, सिक्स्थ पोजीशन जो है, वहां से कोई उठ के फर्स्ट पोजीशन पे आ रहा है, ठीक है। देखो सेकंड पोजीशन जो आठ है, आठ एक्चुअली, एक्चुअली आठ एलिमेंट है, मैं आठ को इनको एलिमेंट बोल रहा हूं, इसको पोजीशन बोल रहा हूं। सिक्स्थ पोजीशन से कोई, सिक्स्थ पोजीशन से कोई फर्स्ट पोजीशन पे आ रहा है, हमें इतना समझ आ गया, कोई सिक्स्थ पोजीशन से फर्स्ट पोजीशन पे आ रहा है, ठीक है। सेकंड में, अब थर्ड में क्या हो रहा है, ये देखो थर्ड में भी आपको फर्स्ट को ही देखना है, क्योंकि आपका सिर्फ और सिर्फ निगाह यहाँ है, आपको ये पॉइंट सोल्व करना है, आपको ये पॉइंट सोल्व करना है, इसकी मतलब आपको सिर्फ और सिर्फ यहां निगाह रखनी है। अब आपको यहां निगाह रखनी है। जेड कहां से आया होगा, जेड आया यहां से। इस पोजीशन का हमने नाम क्या रखा है, थर्ड, मतलब थर्ड से कोई फर्स्ट पे आ रहा है, ठीक है। तो आपको ये एक चीज ध्यान रखनी है, बहुत अच्छे से ये चीज ध्यान रखनी है। देखो आपका यहां जो पैटर्न लगेगा वो पैटर्न आपका यहां लगेगा, और जो पैटर्न आपका यहां लगेगा वो पैटर्न आपका यहां लगेगा। एसएससी में खासकर क्वेश्चन अल्टरनेट बेसिस पे ही पूछे जाते हैं जब फिगर चार दी होती है। मोस्टली ऐसा ही होगा जब आपसे पांचवी फिगर पूछी जाएगी। ठीक है, पहले क्वेश्चन में हम थोड़ा ज्यादा टाइम लेके सीख रहे हैं ताकि हमें आगे के क्वेश्चन जो है फटाफट हम कर पाए, है ना। तो इस क्वेश्चन को बहुत ढंग से सुनना है। चलो ये चीज समझ आ गई आपको। अब देखो ये चीज रिपीट हो रही है कि नहीं, देखते हैं यहाँ पे। यहां देखो अब ये सिक्स्थ से फर्स्ट पे आना चाहिए, जो जैसे यहां हुआ था वैसे ही कारनामा यहां पे भी होगा। ये आ, मेरा पहला ए फिगर कह लेता हूं मैं इसको, बी फिगर, इसको सी फिगर, इसको डी फिगर। जो काम ए बी में होगा वो सी डी में होगा, जो काम बी सी में होगा वो डी ई में होगा। ठीक है, ऐसा मैं कहना चाह रहा हूं। तो जो ए बी में हुआ, ए बी में क्या हुआ देखो, कोई सिक्स्थ से फर्स्ट पे उठ के आया था, तो देखो सी डी में कोई सिक्स्थ से फर्स्ट पे आया है क्या, सॉरी सिक्स्थ से कोई फर्स्ट पे आया है क्या, बिल्कुल आया है, सिक्स्थ से फर्स्ट पे। इसका मतलब अब जब यहां आप इस चीज को भेजना चाहेंगे तो आपका थर्ड से कोई, थर्ड से कोई फर्स्ट पे आना चाहिए, थर्ड से कोई फर्स्ट पे आना चाहिए यहाँ पे। तो मतलब यहां कौन आएगा, ये थर्ड एलिमेंट आएगा, थर्ड से फर्स्ट पे, मतलब यहां आ जाएगा आपका सी। ठीक है, अब आप देखिए सी सी ये कर गया, ये गया, आपके दो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाते हैं। आपका एलिमिनेशन, ऑप्शन एलिमिनेशन सबसे बेस्ट इसमें माना जाएगा। ठीक है, सबसे बेस्ट वे है इसको, इन क्वेश्चंस को सोल्व करने का। आपको समझ आ गया, यहां पे सी आएगा, ठीक है, फर्स्ट पोजीशन पे यहां पे सी आएगा, इस पॉइंट पे सी आ गया। अब हमें देखना है यहाँ पे डी आ रहा है, यहाँ पे आठ आ रहा है, बस इस चीज को सोल्व कर लेते हैं। फिर वो कोई बच्चा कहे कि मेरे को ये सोल्व करना है, तो भैया क्या ही करना सोल्व करके इस पोजीशन को, क्योंकि यहाँ पे तो दोनों में ही रेक्टेंगल है, तो इसको सोल्व नहीं करना, हमें ऐसी पोजीशन को पकड़ना है जो वहां वेरी कर रही है। तो मैं ये डी सोल्व कर लेता हूँ या आठ कर लेता हूँ। तो मैंने क्या बोला था आपको, सेकंड पोजीशन में, सेकंड फिगर में आपको देखना है, सेकंड में आपको देखना है। तो यहाँ पे आप देखो, यहां देखो, ये कहां से आया, ये ये कहां से आया, ये ये चीज कहां से आई है, ये आई है भाई यहां से, मतलब फर्स्ट जो है वो सेकंड पे आ रहा है। आप नंबरिंग समझ रहे हैं ना, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, ये सिक्स है। जो फर्स्ट है, फर्स्ट है वो सेकंड पे हो जा रहा है, फर्स्ट है वो सेकंड पे हो जा रहा है, सॉरी फर्स्ट है वो सेकंड पे हो जा रहा है। अब देखो यहां क्या हो रहा है, दो से तीन में क्या हो रहा है, बी से सी फिगर में क्या हो रहा है, बी से सी फिगर में क्या हो रहा है। देखिए यहाँ पे जो डी आ रहा है वो कहां से आ रहा है, वो यहां से आ रहा है, और इसका हम नाम दे रहे हैं पांच। जो पांच है वो दो पे आ रहा है। ठीक है, फिर देखते हैं रिपीट हुई है या नहीं हुई है। देखो दो से एक पे आया कोई, यहां से इन इनमें इनमें देखो, इन दोनों में देखो, दो से देखो यहां देख, देखना है अपने को, इस जगह कौन आ रहा है, एक से दो पे कोई जा रहा है, एक से दो पे कोई जा रहा है, बिल्कुल जा रहा है एक से दो, तो यहां मतलब पांच से कोई दो पे जाएगा। जो पांच पे बैठा हुआ है, एक दो तीन चार पांच, पांचवी फिगर अपनी ये थी, पांच से कोई दो पे जाएगा, इसमें इस जगह कोई पांच से जाएगा, और कौन जाएगा, आठ जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, आठ। ठीक है, ये आपका डिटेल्ड सॉल्यूशन है।
जिन बच्चों को नहीं समझ आता, जैसे मान लो कुछ बच्चे क्या करते हैं, सभी चैप्टर के क्वेश्चन एक, एक साथ कर लेते हैं, बट इस चैप्टर में अगर बच्चे चार से पांच मिनट बचा पा रहे हैं तो आप इस नंबरिंग मेथड को यूज कीजिए, आपका सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। ठीक है, अब मैं बताता हूं आपको इस क्वेश्चन को विद इन सेकंड कैसे करते हैं, आप स्पीड से कैसे करते हैं। ये तो आपका नंबर मेथड हो गया, क्योंकि आपने क्या किया, थोड़ा नंबर से बेस बनाने की कोशिश की। जैसे किसी बच्चे को नहीं समझ आ रहा, तब मैंने उसको इस तरीके से समझाने की कोशिश की है कि कोई सिक्स्थ से फर्स्ट पे आ रहा है, दिख रहा है आपको आठ छह नंबर पे था, फिर फर्स्ट नंबर पे आ गया, तो सिक्स्थ से फर्स्ट पे आ गया। ऐसे ऐसे मैंने समझाने की कोशिश की है। ठीक है, फिर देखो यहाँ पे, यहाँ जेड कहां से आया, थर्ड पोजीशन पे बैठा हुआ था, फिर वो फर्स्ट पे आ गया, तो थर्ड पोजीशन पे बैठा हुआ था, वो फर्स्ट पोजीशन पे आ गया। ऐसे ऐसे मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है नंबरिंग करके, जिन बच्चों को विजुलाइज नहीं होता अच्छे से। लेकिन एक बार मैं आपको वैसे नॉर्मली समझाने की कोशिश करता हूं इसको इजी मेथड से। ठीक है, देखो मैंने क्या बोला, इस पोजीशन को हम सोल्व कर रहे हैं, इस पोजीशन को देखो यहां कौन आएगा, एक दो तीन चार पांच और छह, ये छह फिगर, ये छह एलिमेंट हमारे पास है। हम फर्स्ट पोजीशन पे देख रहे हैं कि कौन आएगा, है ना, ताकि हमें पता चल जाए कौन सा एलिमेंट है। देखो ये अब, अब यहां देखो, अब हम क्या करेंगे, सिर्फ एरो से काम कर देंगे। यहां देखना ना, मैं मैंने क्या बोला था, सिर्फ आपको सेकंड फिगर को देखना है, सेकंड, सेकंड बॉक्स को देखना है, इस बॉक्स के अंदर देखना है आपको, फर्स्ट बॉक्स के अंदर नहीं देख, और उस एलिमेंट पे नजर रखनी है, उस एलिमेंट पे नजर रखनी है जिसको आप निकालना चाहते हैं। आप इसको निकालना चाहते हैं आठ को, कहां से आया भाई ये? लो अलग पेन यूज कर लेते हैं क्लैरिटी के लिए। कहां से आया ये? ये यहां से आया है, ये यहां से आया। अच्छा ठीक है, उसके बाद ये जेड कहां से आया? आप कहेंगे ये यहां से आया, रुको, ये आया है यहां से, ये आया यहां से। तो मैंने क्या बोला था, क्या बोला था मैंने आपको कि पांच फिगर, पांच फिगर दी गई होगी, A figure, B figure, C figure, D figure, E figure आपको निकालनी होगी। जैसे इसमें ई फिगर, ये ई फिगर है, ई फिगर आपको निकालनी है। तो जो तरीका यहां लगेगा वो तरीका यहां लगेगा, जो तरीका यहां लगेगा वो तरीका यहां लगेगा। मोस्टली एसएससी इस पैटर्न पे काम करती है। तो देख लो, आप करके भी देख सकते हो। अब आप देखो, आ, फिर से ग्रीन पेन लेते हैं। ये बताओ, ये जो आपका ये आया, ये कहां से आया? ये यहां से आया है। बिल्कुल ग्रीन पेन चल रहा है ना, जैसे अपने ग्रीन काम किया था। अब देखो येलो, यहां कौन पहुंच जाएगा भाई, एक सेकेंड, यहां कौन आ जाएगा, ये आ जाएगा यहां, तो कौन आ जाएगा यहाँ पे, सी। खत्म क्वेश्चन। अब आपने यहाँ पे सी डिसाइड कर लिया तो आपके ये दो ऑप्शन चले गए। ठीक है, अब बात करते हैं इस पॉइंट की। तो देख लो इस पॉइंट पे कौन आ रहा है, ये सी है, ये इधर कौन आ रहा है, ये इधर आ रहा है। लो पेन फिर से चेंज कर लेते हैं, पहले पहले पेन चेंज करूंगा मैं पहले पहले क्वेश्चन के लिए। ये यहां आ रहा है, आ रहा है, दिख रहा है आपको, बिल्कुल आ रहा है सेकंड पोजीशन पे।
अच्छा, अब देखना है यहां डी कहां से आ रहा है, डी आ रहा है यहां से, ठीक है। तो बस फिर यह, ये सी कहां जाएगा, ठीक है, ये डी इधर आ रहा है, ये देख रहे हो, देख पा रहे हो आप। अब ये जेड कहां से आया, वही मेथड लगा दो जो यहां लगाया, जो एरो यहां लगाया, ये वाला एरो। और अब ये इसमें क्या लगाया था आपने, ये ऐसे लगाया था, तो बस ये एरो यहां लगा दो, आठ आना चाहिए, सी और आठ आपने सोल्व कर दिए, ये आपका आंसर हो गया। ये तरीका है, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन में मैंने आपको पूरा मेथड को अच्छे से डिटेल एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो ये क्वेश्चन है आपके सामने, आपको या तो नंबरिंग करनी है, आप नंबरिंग कर लीजिए। मैं एक दो क्वेश्चन आपको नंबरिंग से ही बताना चाहता हूं ताकि आपके प्रैक्टिस अच्छे से हो। जैसे first, second number, third, fourth, five, six, seven, eight, nine, मैंने नौ एलिमेंट को मार्क कर दिया है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं मैं क्या करता हूं, ऑप्शन में देखता हूं। जैसे कुछ अब क्या कहेंगे कि हम किसी भी आप एलिमेंट को सोल्व कर लीजिए। जैसे मैं आपको यहां बताता हूं फोर एस एस एस। अब देखो कोई बच्चा अगर एस को सोल्व करेगा यहाँ पे एस एस, यार ऑप्शन एलिमिनेट नहीं हो गई। सपोज करो, चलो ठीक है आपने फाइंड आउट कर लिया यहाँ पे ऊपर एस आ रहा है, सपोज करो आपने यहाँ फाइंड आउट कर लिया कि यहाँ पे एस आ रहा है, तो यार आपके पास तब भी एक दो तीन ऑप्शन रह जाएंगे। तो आपने गलती की ना, आपने ऐसा ऑप्शन चूज करके, आप ऐसा एलिमेंट चूज करो जो बार बार चेंज हो रहा है, ठीक है। आपको ऐसा एलिमेंट चेक करना है। अपन एक काम करते हैं ना, आप इससे इससे चेक करते हैं पी वाई वाई फोर। अगर ये पता चल जाए भाई यहां कौन आ रहा है, मतलब यहां कौन आ रहा है, इस पॉइंट पे कौन आ रहा है, तो क्वेश्चन अपन अपना थोड़ा सा आसान हो जाएगा, एक एटलीस्ट दो एक ऑप्शन निकल जाएंगे अपने, है ना। चलो इसको चेक करते हैं। जब भी मैंने बोला था ऐसा क्वेश्चन होगा तो क्या करेंगे, सेकंड फिगर पे ध्यान देंगे, सेकंड बॉक्स पे ध्यान देंगे। आ जाओ सेकंड बॉक्स में और उस एलिमेंट को देखो जिसको आप निकालना चाह रहे हो। इसको निकालना चाह रहे हो, इधर आ जाओ भाई। ये इक्वल टू कहां से आया? ये इक्वल टू आया है इस आठवीं पोजीशन से। आठवीं पोजीशन से कोई नौवीं पोजीशन पे पहुंचा है, ठीक है, नौवीं पोजीशन पे पहुंचा है। अच्छा, अब इधर सेकंड से थर्ड में क्या हुआ है, बी बॉक्स से सी बॉक्स में क्या हुआ है वो देखते हैं। उसी पोजीशन को हमें देखना है, उसी पोजीशन को देखना है। फोर आया कहां से है? फोर आया है यहां से। फर्स्ट से कोई नाइन्थ पे पहुंचा है, फर्स्ट से कोई नाइन्थ पे पहुंचा है, ठीक है। अब देखते हैं ये चीज रिपीट हो रही है क्या। A box, B box, C box, D box और ई बॉक्स। जो चीज ए और बी में चली वो लगाएंगे सी और डी में, देखते हैं हो रहा है कि नहीं। आठवें एलिमेंट को आप, ये आठवां एलिमेंट है सी का, वो नौ, आप डी में नौवें पे नंबर पे होना चाहिए, बिल्कुल है, देख सकते हैं आप, बिल्कुल है, आठवां एलिमेंट नौवें पे है। तो मतलब इसका जो पहला एलिमेंट होगा, इसका जो पहला एलिमेंट होगा वो नौवें नंबर पे दिखेगा। यहाँ पे इसका पहला एलिमेंट होगा वो नौवें नंबर पे दिखेगा, क्योंकि बी और सी में जो काम हो रहा है वो डी और ई में होना चाहिए। मैंने बोला था आपको डी और ई में सेम काम होगा जो बी और सी का होगा, और जो इनका काम होगा वो ये काम करेंगे, ठीक है।
तो अब आपका जो पहला एलिमेंट है डी का, वो नौवें का, ई का नौवां एलिमेंट बन जाएगा। तो इसमें फर्स्ट एलिमेंट वाई है, वो वाई यहाँ पे आ जाएगा। तो मतलब यहाँ कौन आ जाएगा, वाई आ जाएगा। इसलिए ये दो ऑप्शन हमारे पास अभी भी है, बट ये और ये चले गए। ठीक है, अब ये डिसाइड हमने कर लिया कि यहाँ वाई आएगा। ओके, अब हम करते हैं किस चीज को सोल्व, अब कर लेते हैं अपन किसी भी एक, एक चीज को सोल्व कर लेते हैं। किसको करना चाहोगे आप? आप चाहे इसको कर लो, इसको कर लो, या इसको कर लो। आप सपोज करो, देखो फोर को कोई सोल्व करेगा तो कोई फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं है इसको, ना एस को सोल्व करेगा कोई फायदा, ठीक है, ना एस को करेगा कोई फायदा, ना पी को कोई सोल्व करने का फायदा, क्योंकि पी भी वही है। आप एक काम करो, आप इस स्टार को सोल्व कर सकते हैं, या ए को कर सकते हैं, या टी को, इनको सोल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो देखते हैं, देखो क्या हो रहा है। P A S T E A P, ये देखो चेंज हो जा रहा है। पी ए का बन गया ए पी, यहाँ पे पी ए का बन गया ए पी, फर्स्ट और सेकंड में, फर्स्ट और सेकंड में पी ए का बन गया ए पी। ओके, उसके बाद क्या हो रहा है, फिर टी आगे आ जाता है, थर्ड में टी आगे आ जाता है, टैप बन जाता है, ये आगे आ जाता है, समझ पा रहे हैं, ये टी आगे आ जाता है, दिख रहा है, टैप हो गया। अच्छा, अब फिर वही फर्स्ट से सेकंड में ए और बी बॉक्स में आपने जो किया वो आपको सी और डी में करना पड़ेगा। ए बी बॉक्स कैसे बिहेव करते हैं, जैसे सी डी करता है, बी सी बॉक्स कैसे बिहेव करते हैं, जैसे डी ई करता है। ये थोड़ा ध्यान रखना है बस आपको, बार बार मैं आपको ये चीज समझा रहा हूं। ठीक है, देखो क्या हुआ, पी ए ए पी बन गया ए बी में, तो सी और डी में भी ऐसा ही कुछ हो। सी और डी में देखो टी ए क्या बन जाएगा, ए टी बन जाएगा। बिल्कुल सही चल रहा है, बिल्कुल सही चल रहे हैं। अब मैंने क्या बोला था कि बी सी में जो हुआ है वो डी ई में होगा। बी सी में क्या हुआ, देखो बी से सी में ये लास्ट वाला जो एलिमेंट है वो आगे आ जाता है, मतलब जिसको हमने सेवन नंबर दिया हुआ है सेवन थ्री फोर बन जाता है, सेवन आगे आ जाता है और सेवन थ्री फोर बन जाता है। तो टी आगे आ गया था ना, टैप बन गया था, तो ये स्टार आगे आ जाएगा, यहाँ बन, यहाँ आ जाएगा, स्टार ए टी बन जाएगा, स्टार ए टी बन जाएगा, मतलब ये आंसर हो गया, खत्म क्वेश्चन। ठीक है, ये आपको थोड़ा समझाने में टाइम लग रहा है, अगर मैं इस शीट को एक लय में करूं तो बहुत जल्दी कर दूंगा, सेम टू सेम आप कर देंगे। समझने में जरूर तकलीफ हो सकती है, थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन जब आप इसको अटेम्प्ट कर रहे हो ना घर पे, जब इस शीट को पूरा समझने के बाद में, या आप इसके बाद कोई भी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करोगे, आप बहुत जल्दी इस क्वेश्चन को कर ले जाओगे। समझ आ रहा है? चलें फिर आगे अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, थर्ड क्वेश्चन पे। ठीक है, ये लो थर्ड क्वेश्चन, हम इसमें क्या करते हैं, देखो एक ऐसा एलिमेंट ढूंढेंगे जो चेंज हो रहा हो। देखो जैसे यहाँ पे कोई कह दे कि मैं पहला एलिमेंट सोल्व करूं, कर लो, फिर आपको पता चलेगा सभी पे दिल बना हुआ, तो कि क्यों सोल्व किया आपने, जब आपको पता है कि सभी में ही दिल दिया हुआ है, दिल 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 दिल, तो क्यों आपको उस पर्टिकुलर एलिमेंट को सोल्व करना है। आपको ऐसा एलिमेंट पकड़ना है जो चेंज हो रहा है हर जगह। कौन चेंज हो रहा है वो देख लो।
इससे इसको इसको पकड़ लेते हैं, किसी को भी पकड़ लो, सिक्स्थ को इसको पकड़ ले, वन नंबरिंग कर देता हूं, one two three four five six और सेवन। मैं सिक्स्थ एलिमेंट को पकड़ लूं, मैं नंबरिंग स्टार्टिंग में कर रहा हूं ताकि आपको इजी रहे चीजें समझना। A B C D E, मैं बाद में नंबरिंग नहीं करूंगा, प्लीज आप थोड़ा समझिए क्योंकि क्लास बहुत लंबी चली जाएगी। स्टार्टिंग स्टार्टिंग में आपको बहुत प्यार से स्पून फीडिंग करके समझा रहा हूं, बाद में थोड़ा सा फास्ट चलेंगे ताकि आपकी प्रैक्टिस दिखे भाई आपने कितनी फास्टली चीजों को समझा है। ठीक है, चलो यहां आप देख पा रहे हैं मैं इस एलिमेंट को सोल्व करना चाह रहा हूं, इस पर्टिकुलर एलिमेंट जो यहां है, जो इस पोजीशन पे आएगा। ठीक है, तो मैंने क्या बोला कि बी फिगर को देखेंगे, बी बॉक्स को देखेंगे, सेकंड बॉक्स को देखेंगे, इसको देखते हैं और किस किस जगह देखेंगे जहां पे वो एलिमेंट हम सोल्व करना चाह रहे हैं, मतलब यहां देखेंगे। अब ये कहां से आया उसकी बात करते हैं। ये आया दो से, तो देखो फिर नंबरिंग लिख देता हूं मैं, दो से कोई छह पे पहुंचा है, दो से कोई छह पे पहुंचा है। ठीक है, ऐसा हुआ है ए से बी में, सेम काम होना चाहिए किसमें, सी से डी में। चलो कोई नहीं, देखते हैं, पहले बात कर लेते हैं बी से सी की। बी से सी में क्या हुआ है, छह नंबर पे कौन आया है, छह नंबर पे आया है पांचवा एलिमेंट, जिसको आप पांच बोल रहे हैं वो आया है। इसको आप पांच बोलते हैं ना, यहाँ पे देखो पांच बोला हुआ है, पांच बोलते हैं, पांच आया छह पे, मतलब पांच आएगा छह पे। देखते हैं सी से डी में क्या दो वाला छह पे आया, बिल्कुल ये दो नंबर कर रहे थे आप इसको, ये छह पे पहुंच गया। ठीक है, सी से डी में भी दो से छह पे कोई आया, ठीक है। अब बात करते हैं डी से ई में, जो पांचवा एलिमेंट है वो छह पे पहुंचना चाहिए। ये पांचवा एलिमेंट आप इसको कहते हैं, ये छह पे पहुंचना चाहिए, मतलब एक्स यहाँ आएगा, तो पांचवा एलिमेंट छह पे पहुंचना चाहिए। एक्स यहाँ पे कहाँ दिया गया, बस एक ही ऑप्शन में दिया गया है, ये कट, ये कट, ये कट और ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा विजुअलाइज करेंगे, नंबरिंग वगैरह नहीं लिखेंगे। नंबरिंग मैं उन बच्चों के लिए बता रहा हूं जिन बच्चों को इसको करने में बहुत प्रॉब्लम आती है, जो बच्चे इन चीजों को समझने में थोड़ा दिक्कत मानते हैं। ठीक है, FIGURE SERIES में जिनको प्रॉब्लम होती है, मैंने बता दिया कहां आपको देखना है, कहां से आपको क्वेश्चन को स्टार्ट करना है। बी बॉक्स से स्टार्ट करेंगे। बी बॉक्स में नहीं, सबसे पहले देखो, सबसे पहले हम देखते हैं ऑप्शंस के अंदर। ऑप्शन में जो एलिमेंट बार बार चेंज हो रहे हैं उस एलिमेंट पे फोकस करेंगे ताकि हमें सारे एलिमेंट सोल्व ना करे, करने पड़े। जैसे इसमें देखो एक दो तीन चार पांच छह सात एलिमेंट है, सातों के सातों एलिमेंट को सोल्व नहीं करना है, सिर्फ कोई ना कोई दो एलिमेंट को सोल्व करना है या फिर सिंगल एलिमेंट से भी काम चल जाएगा, जैसे इस क्वेश्चन में चल गया। मैंने फोकस किया सिक्स्थ पोजीशन पे जो एलिमेंट बना हुआ है, जैसे यहाँ पे एक्स हमने आंसर निकाला, इस जगह फोकस किया, क्यों? क्योंकि ये चेंज हो रहा था, एक्स ऊपर क्वेश्चन मार्क सेकंड वाली फिगर में, इधर क्वेश्चन मार्क है, इधर सॉरी अप अप एरो है, इधर यू है, इधर अप एरो है, तो मैंने सोचा यहाँ पे फोकस कर लेते हैं। मैंने यहाँ फोकस क्यों नहीं किया? क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन एलिमिनेट नहीं हो पाते, इतनी चीज को समझिए। फिर मैंने कहा जब भी आपको पता चल जाए कि आपको ये एलिमेंट को सोल्व करना है तो आप क्या करिए, बी बॉक्स को देखो, बी बॉक्स ये देखो यहाँ बी बॉक्स, ये वाला बॉक्स देखना आपको, उसमें उस पर्टिकुलर एलिमेंट की तरफ नजर डालनी है। आपने यहां नजर डाल ली, फिर आपको देखना है कि वो कहाँ से आ रहा है, और ये आपको देखना है कि ए से बी बॉक्स में जैसे काम करेगा वैसा सी से डी में करेगा, जैसा बी से सी में करेगा वैसा डी से ई में काम करेगा। बस इतना सा काम है, ठीक है। इतनी सी चीज समझ आ गई आपके, बहुत जल्दी क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। बहुत ज्यादा नंबरिंग बता दी मैंने, अब हम कोशिश करेंगे कि नंबरिंग से नहीं करें, अपन अब एरो बना बना के क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे। बढ़े आगे, चलो फोर्थ क्वेश्चन, थोड़ा ये तो अलग क्वेश्चन आ गया बीच में, ठीक है। इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखो यहां क्या हो रहा है, ये ठीक है, आप इस चीज मैं अगर थोड़ा ढंग से गौर कर पाऊं, इन इसको देखो आप, ये यहां है, फिर ये यहां आ गया, देखो ऐसे ऐसे है, फिर ऐसे है, अब ये स्टैंडिंग आएगा, फिर अगली बार ये ऐसा आएगा, देखो बिल्कुल स्टैंडिंग हो गया, अगली बार ये ऐसा हो गया, अब ये कैसा हो जाएगा, अब ये ऐसा हो जाएगा, मतलब कि ओ ऊपर और स्टार नीचे, ओ ऊपर स्टार नीचे, ओ ऊपर स्टार नीचे, मतलब मेरे पास में अभी ये भी चल रहा है, ये दो ऑप्शन तो गए, ये दो ऑप्शन तो गए। अब मुझे देखना है या तो ये ठीक है या ये ठीक है, या ये, सॉरी, या ये, ये मतलब इनमें फर्स्ट और थर्ड में देखना है मुझे कौन ठीक है। देखो ट्रायंगल ऊपर ट्रायंगल डाउन, ट्रायंगल ऊपर ट्रायंगल डाउन, ट्रायंगल ऊपर, ये लो क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है, इजी लगा, ठीक है। थोड़ा आपको ये चीज भी थोड़ा देखनी है, ये थोड़ा हटके पैटर्न का क्वेश्चन है उससे जो अपन कर रहे हैं, बीच में डल गया मेरे से, बाकी मैं इन क्वेश्चंस को मैंने साइड में ही रखा हुआ है, आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। पहले मेरे कोशिश है कि मैंने आपको जैसे ये क्वेश्चन करवाया, ये करवाया, ये करवाया, इनकी मैं आपको अच्छे से प्रैक्टिस करा दूं स्पीड के अंदर। अभी तो मैंने आपको समझाया समझाया, ठीक है। ये बीच में डल गया था मेरे से क्वेश्चन फोर, इसको हम बाद में करने वाले थे डिस्कस, बट कोई नहीं, पहले कर लिया अपन ने। चलो फिफ्थ क्वेश्चन पे आ जाते हैं, फिर से वही क्वेश्चन आगे। अब मैं आपके सामने नंबरिंग नहीं करूंगा, अब मैं आपको सीधा विजुअलाइज कराऊंगा। ए बॉक्स बी बॉक्स, मैं फिर एक छोटी सी चीज बार बार नहीं लिखूंगा, एक दो बार और लिख से देता हूं ताकि आपको याद हो जाए। जैसा काम ए से बी बॉक्स में होगा वैसा काम आपका सी से डी बॉक्स में होगा, जैसा काम आपका बी से सी बॉक्स में होगा वैसा वैसा काम आपका डी से ई बॉक्स में होगा। बस इतनी चीज आपको बार बार याद रखनी है, एक सिंपल सी बात है बस ये। देख लो, ये ले आए हम ग्रीन पेन। देखो मुझे क्या करना है, ए दो बी वी टी, बिल्कुल अच्छा हो गया ये क्वेश्चन। तो मैं अगर फर्स्ट एलिमेंट को सोल्व कर लूं तो मेरा पूरा क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। मुझे ये नौ तीन और तीन छह और एक सातों के सातों एलिमेंट पे ध्यान देने की जरूरत नहीं, मुझे बस इस फर्स्ट एलिमेंट पे गौर करना है कि यहाँ कौन आएगा, इधर कौन आएगा, इधर कौन आएगा, बस पता चल गया तो आंसर हो गया। देखो अब मैंने क्या बोला, बी बॉक्स की तरफ जाएंगे, बी बॉक्स में देखेंगे कि ये टी कहां से आया, ये टी आया है भाई यहां से, ये सॉरी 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 गलत एरो बना दिया मैंने, एरो मेथड है, एरो से बिल्कुल जल्दी कर लेंगे, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बहुत इजीली क्वेश्चन हो जाएगा। कहां से आया भाई, यहां से इधर पहुंच रहा है, सॉरी we को देखना, हमें फर्स्ट एलिमेंट सोल्व करना है, सॉरी सॉरी एक सेकेंड है ना। देखो ब्लू लेते हैं, ठीक है। हम देख रहे हैं यहाँ पे कौन आएगा, तो यहाँ देख रहे हैं तो ये देखो ये कहाँ से आया, ये आया है यहाँ से, सिंपल सी बात है। अब ये ओ कहाँ से आया है, ये टी, सॉरी इधर देखेंगे टी, टी कहाँ से आया है, ये टी आया है यहाँ से। बस बना दो डायग्राम, बस हो गया। लो सेम डायग्राम बना दिया, जैसा बी से सी में डायग्राम बना रहे हैं वैसा डी से ई में बना रहे हैं। तो यहाँ पे कौन आएगा, दो आएगा, और दो आएगा तो लो हो गया आपका क्वेश्चन, दो सिर्फ एक जगह दिया, खत्म। बढ़े आगे, समझ आ रहा है। अब नंबरिंग करनी है, नंबरिंग कर लो, जिसको ज्यादा टाइम पड़ा है, जिसके पास में, जिसको लगता है डर लगता है इस चैप्टर, नंबरिंग कर लो, उड़ाना है क्वेश्चन को उड़ा दो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, क्लियर है। चलें आगे वाले क्वेश्चन पे, आगे बढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें नंबरिंग करते रहोगे तो थक जाओगे यार, चार चार आठ और दो दस, दस को, दस नंबरिंग कहाँ से करोगे, है ना, तो बिना नंबरिंग के ही सोल्व करने की ट्राई करते हैं। देखो यहाँ ए ए ए एस, कोई फायदा नहीं है इसको, इस पोजीशन को सोल्व करके ए ए वाली को, है ना। हमें ऐसा पॉइंट पकड़ना है जो कम से कम बार लिखा गया हो। तो देखो जैसे ये यहाँ देखो किसको पकड़े आप बता दीजिए, सिक्स्थ में मेरे ख्याल से अपन इसको देख लेते हैं, इसको ये देखो यहाँ रेक्टेंगल, यहाँ पे सर्कल, यहाँ रेक्टेंगल और यहाँ पे नाइन। मैं इस जगह की बात कर रहा हूँ, इस पॉइंट की, इस पर्टिकुलर पॉइंट की, है ना। तो इसको सोल्व कर लेते हैं कि यहाँ कौन आएगा, रेक्टेंगल ओ रेक्टेंगल नाइन। अगर मेरा एक भी ऑप्शन एलिमिनेट होता है, दो ऑप्शन तो एलिमिनेट हो जाएंगे। कोशिश करते हैं क्या आएगा, देखते हैं। यहां अपन ने कहा, यहां देखते हैं एस, एस कहां से आया भाई, एस आया है यहां से, ठीक है। ये ए बॉक्स, ये बी बॉक्स बाबा, ये सी, ये डी, ये ई। मैंने क्या बोला है वो बात याद रखेंगे, ए से बी, सी से डी, बी से सी जो है वो डी से, ठीक है। ये यहां आया। अब ये, ये इधर पोजीशन पे देखो, इधर ये कहां से आया, ये कहां से आया, ये आया है यहां से। बस सेम डायग्राम बना दो भाई, सेम डायग्राम बना दो। ये आया है यहां से, अब ये वाला, ये भाई साहब आएंगे यहां पे, तो ये कहां दिया गया है, या तो यहां दिया गया है या यहां दिया गया, तो भैया ये, ओ, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। अब बच गए दो ऑप्शन। अब मुझे एक एलिमेंट और सोल्व कर लेना है। अब बताओ कौन सा एलिमेंट सोल्व करें, इसके साथ वाला कर लें, एल वाला, एल का एक काम करते हैं, इसको सोल्व कर लेते हैं, इसको, इस पोजीशन को सोल्व कर लेते हैं। अच्छा क्या बोला था, बी बॉक्स में नजर मारनी है। ए कहां से आया, ए बताइए कहां से आया, ये आया है यहां से, और कहां पहुंचा है, इस पोजीशन पे पहुंचा है, इस पोजीशन पे, है ना। एल की जगह ले ली ए ने। अच्छा उसके बाद नाइन आया, नाइन कहां से आया, वो यहां से आया। बस सेम डायग्राम बना दो भाई, सेम एरो बना दो, सेम एरो। कहाँ ओ, ओ पहुंच गया क्या यहाँ पे, ओ ने जगह ले ली, देखो ये ली हुई, देखो ये ली हुई, ओ यहाँ पहुंच गया, बिल्कुल पहुंच गया नाइन की जगह पे। तो इस बार किसकी बारी है इधर आने की, किसकी बारी, मैंने यहां से यहां एरो बनाया था ना, देखो बी इस, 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 इस पोजीशन पे, देखो इस पोजीशन पे नाइन आया ए पे, तो मतलब ये जो ये, ये, ये वाली चीज है ये आ जाएगी इस पोजीशन पे, ओ की जगह कौन आ जाएगा, स्टार आ जाएगा। बस इस पोजीशन पे मतलब अपन ने दो चीजें सोल्व कर ली, इधर ये और इधर स्टार, मतलब एक्स तो नहीं आ रहा, तो ये वाला आंसर आपका हो जाएगा, क्योंकि इधर इन्होंने एक्स बना दिया जो कि गलत हो गया। चलो क्वेश्चन सोल्व, आसान लग रहा है अब, है ना। आगे बढ़े, सेवंथ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब थोड़ी सी क्लैरिटी आती रहेगी, थोड़ा स्टार्टिंग में आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, चीजों को जब समझ रहे होते हैं ना तो थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है, फिर आपको सारी चीजें क्लियर होती जाएगी। चलो सेवेंथ क्वेश्चन पे आ जाओ। अब इसमें तीन तीन छह तीन नौ एलिमेंट है, हम नौ के नौ एलिमेंट को नहीं समझेंगे, हम पकड़ेंगे उस एलिमेंट को जो आपका क्या कहते हैं कि बार बार चेंज हो रहा है। अब देखो जैसे इक्वल टू को सोल्व करके कोई फायदा नहीं है, पहला मैंने हमेशा बोला कि ऑप्शन के अंदर ही जाना, equal to equal to equal to equal to. सोचो कोई बच्चा यहाँ पे इस पोजीशन को सोल्व करने की कोशिश कर रहा है तो वो गलत कर रहा है, अपना टाइम वेस्ट कर रहा है। हमें नहीं करना, हमें करना है क्या सोल्व करना है, हमें कोई ऐसा एलिमेंट देखना जेड जेड सी सी। हम चाहे किसी भी चीज को सोल्व कर लें, किसी भी चीज को, ठीक है, लेकिन हमें इस चीज को सोल्व नहीं करना है। अपन एक काम करते हैं, इस पर्टिकुलर को सोल्व कर लेते हैं। ओ ओ पी पी, यहां पे क्या आएगा वो चीज देख लेते हैं, मतलब इस पोजीशन पे क्या आने वाला है इसको देख लेते हैं। ये मैंने बड़ा सा सर्कल बना दिया, इस पे देखते हैं कि क्या आने वाला है, ठीक है, इसको देखते हैं क्या आने वाला है। तो अच्छा एक चीज देखो, यहाँ पे बीच में देखो, यहाँ पे एस उल्टा एस, सीधा एस उल्टा एस, सीधा एस आना चाहिए, सीधा एस उल्टा एस उल्टा एस सीधा एस। अब मेरे पास एक ऑप्शन ये है, एक ऑप्शन ये है, तो अब तो मेरा क्वेश्चन और इजी हो गया। अगर मुझे पता चल जाएगा भाई यहाँ पे ओ आने वाला है या पी आने वाला है, तो मतलब मेरा क्वेश्चन कंप्लीटली सोल्व हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने क्या कहा, इसी चीज को ही सोल्व करना बेटर है, जब मैं पहले सोल्व करने जा रहा था। चलो करते हैं। मैंने क्या बोला, यहां देखो ओ जो है कहां से आ रहा है, ओ आ रहा है भैया यहां से, कहां पहुंच रहा है ओ, इधर पहुंच रहा है, इधर पहुंच रहा है, ठीक है। अब ये देख लो, मैं दूसरा पेन लेके आपको और क्लियरिटी दे देता हूं। अब कौन पहुंच रहा है, ये ये जेड, ये जेड कहां से आ रहा है, ये आ रहा है यहां से, ठीक है। बस एरो बना दो, सेम सेम एरो बना दो। लाल वाला लाल एरो, लाल एरो क्या कर रहा था, वो यहां ऐसे आ रहा था, और ब्लू वाला एरो क्या कर रहा था, ब्लू वाला एरो ऐसे आ रहा था, ऐसे आ रहा था। देखो सेम बनाया ना मैंने, ये लाल एरो इधर, इधर, ब्लू एरो इधर, फिर इधर, सेम बनाए मैंने। और अगर सेम बनाए तो यहाँ पे कौन आ जाएगा, ओ आ जाएगा, और ये रहा ओ आपका, सॉरी ये तो काट ही रखा था ना, ये रहा ओ आपका। तो मतलब यहाँ पी नहीं आएगा, ये ये वाला और कट हो जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्लैरिटी आ रही है? देखो नंबर भी लिखने की जरूरत नहीं पड़ रही अपने को, और पूरे सारे एलिमेंट भी सोल्व करने की जरूरत नहीं पड़ रही। क्वेश्चन जो है वो उड़ रहे हैं, ये आपको समझाने में टाइम लग रहा है, लेकिन अगर मैं खुद कर लेता इसको तो बहुत जल्दी कर देता। सेम आप अगर आप किसी को समझाओगे तो हो सकता है टाइम लगे, लेकिन जब आप इसको एग्जाम में कर रहे होंगे with in with in with in seconds आप इस क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे।
X T O circle triangle arrow, ठीक है। अपन देख लेते हैं, सेम मैंने जैसे बोला हुआ है आपको कि कौन चेंज हो रहा है बार बार, उस जगह पे फोकस रखेंगे, ठीक है। यहाँ फोकस कर लेते हैं, ये इस पॉइंट पे सो, कि ये जैसे ये दिया हुआ ना, ये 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 हम डब्बा बनाते हैं इधर, और मैं कह रहा हूँ इस पोजीशन पे सोल्व करने की कोशिश करते हैं, यहाँ क्या आएगा, ठीक है, यहाँ क्या आएगा वो चीज देखते हैं। तो मैंने कहा सेकंड बॉक्स पे नजर मारेंगे, ट्रायंगल आया, ट्रायंगल कहाँ से आया, वो आया भाई यहाँ से उठ के यहाँ पे, ठीक है। सेम यहाँ होना चाहिए, ये देख लो, ये वाला यहाँ जाना चाहिए, और देखो जा भी रहा है, देखो जा भी रहा है, ये यहाँ पहुंच रहा है, ठीक है। रेड वाला वाला पेन लेके उन दो बॉक्स को सोल्व करते हैं। अब कौन आ रहा है यहाँ पे, ये ट्रायंगल आया कहाँ से, ये तो मैंने बता दिया। खैर ये जो ओ है ये ऐसे यहाँ पे कहाँ से पहुंचा, ये पहुंचा यहां से ऊपर, ये पहुंचा यहां से। अब ये टी बाबा जो है ये यहां पहुंच जाएंगे ऊपर, और अगर टी ऊपर पहुंच जाएंगे, इधर टी आ जाएंगे, ये पॉइंट आउट कर लिया अगर आपने, तो ऐसा आपके पास कितना ऑप्शन है, दो ऑप्शन है, तो आपका ये और ये एलिमिनेट हो जाता है। अब बचते हैं अपने पास में सेकंड ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन। अब अपन किसको सोल्व करें, किसी भी को उठा लो आप, आपका जो मन करे आप उस एलिमेंट को उठा सकते हैं, ठीक है, जो एलिमेंट आपको मन कर रहा हो। जैसे सपोज करो यहाँ पे मैं इसको उठा लेता हूं, ये फिफ्थ एलिमेंट वन टू थ्री फोर फाइव, इसको उठा लेते हैं कि अब देखते हैं यहां कौन आएगा, ठीक है, यहां कौन आने वाला है उसको देखते हैं, क्योंकि यहां आपका एक्स लिखा हुआ है और यहां आपका ओ लिखा हुआ है, तो पता चल जाए ना कि एक्स आने वाले या ओ आने वाले है, तो मजा आ जाएगा क्वेश्चन सोल्व करके, ठीक है, पता चल जाएगा। अब इस एरो को सोल्व करके फायदा नहीं था क्योंकि यहाँ पे भी एरो था, यहाँ पे भी एरो था, तो मैंने कहा इसको सोल्व कर लेते हैं, एक्स आएगा या ओ आएगा यहाँ, चलो ठीक है। तो मैंने कहा इस जगह नजर मारिए, टी कहाँ से आ रहा है, ये टी आ रहा है यहां से यहाँ पे, सॉरी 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 उल्टा एरो बना दिया मैंने। ये आपका टी आ रहा है, ये आपका टी आ रहा है यहां से यहां पे, इधर आ रहा है भाई टी आपका इधर आ रहा है। तो मैं ये मैं सेम एरो जो A B C D E जो मैंने बोला ए बी काम करेगा वो सी डी काम करेगा, तो ये सी से डी में भी ये यहां जाना चाहिए, और गया भी हुआ है, देखो ये देखो गया हुआ है, तो ये ट्रायंगल यहां आ जाएगा बिल्कुल, मैंने जैसा रेड एरो बनाया वैसा बनाया। अब मैं एक और यहाँ पे ब्लू का ले लेते हैं साथ, देखते हैं यहाँ पे इस जगह ये एक्स कहां से आया, एक्स कहां से आया भाई, ये आ रहा है यहां से, इधर से मूव कर रहे हैं यहाँ पे, इधर से मूव कर रहे हैं यहाँ पे एक्स, ठीक है ओके।
तो ये यहाँ आ गया। अब सेम ये वाला यहाँ मूव करना चाहिए। मैंने कहा ना भाई बी से सी में जो डायग्राम बनाया है वो डी से ई में बनाना है, तो ये वाला यहाँ आ जाएगा, तो यहाँ कौन आ जाएगा, ओ आ जाएगा। और ओ कहीं दिया गया है क्या, इसमें एक्स दिया गया है, इसमें ओ दिया गया है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, और ये भी आपका गलत हो जाएगा। समझ गए एट्थ क्वेश्चन भी, बढ़े आगे। चलिए नाइन्थ क्वेश्चन पे आते हैं। बहुत सारे एलिमेंट है, नंबरिंग नहीं करेंगे, सीधा बढ़ते हैं, किसको सोल्व करें वो देख लेते हैं, ठीक है। टेंथ को, नाइन्थ क्वेश्चन आपका पहला element B L, sorry O T C O T O V T. ऐसे आपको ढूंढना भी नहीं है कि भाई कौन सा एलिमेंट ये अलग लिखा हुआ है, जैसे Z equal to Z Z, ऐसे नहीं पकड़ना, एक बहुत ज्यादा टाइम नहीं वेस्ट करना इस चीज में। आपको अगर दिख गया कि हाँ ठीक है ऑप्शन एलिमिनेट कर सकता हूँ किसी पर्टिकुलर से, तो आपको वही उठाना है। जैसे आपने देख लिया कि ओ ओ टी सी ओ कम से कम अलग अलग लिखा हुआ है, अगर यहाँ पे ओ ओ ओ ओ लिखा होता फिर कोई फायदा नहीं था इसको सोल्व करके। तो मैंने कहा चलो ठीक है, ओ ओ टी सी ओ लिखा हुआ है तो कम से कम पहला एलिमेंट पता चल जाए कि यहाँ क्या आने वाला है, तो मेरा काम चल जाएगा। तो मैंने कहा चलो ठीक है सोल्व करते हैं। ये बी आया है, ये ये एल आया है, ये कहाँ से आया, ये आया है यहाँ से इधर मूव करके, ठीक है। सेम यहाँ मूव करना चाहिए, सेम मूवमेंट यहाँ होनी चाहिए। चलो आपने ऐसे बना दिया, देखो वी आ भी रहा है, सच में आ रहा है, ठीक है। अब ये एल जो है ये पता चल गया आपको। अब सी कहाँ से आया था, सी कहाँ से आया था, सी आया था इधर से उठ के, मतलब ये ऐसे सी आया था यहां से उठ के यहां पे ऐसे जा रहा था सी। तो यहां पे कौन जाना चाहेगा, ये ओ ऐसे जाना चाहेगा। जैसे मैंने इसमें फिगर वन बनाया वैसे मैंने इस पे बना दिया। माना एग्जाम में आप ऐसे ड्रॉ नहीं कर सकते, कुछ बच्चे मेरे को लिख देंगे हम एरो थोड़ी ड्रॉ कर सकते हैं, नहीं कर सकते ड्रॉ बाबा, नहीं कर सकते, एक थोड़ी विजुअलाइजेशन आपको रखनी पड़ेगी। और एरो ड्रॉ करके तो मैं टाइम ही वेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। अगर एरो ड्रॉ ना करूं तो टाइम बचेगा ही बचेगा, तो टाइम बचता ही है उसमें, आपका वेस्ट नहीं होगा टाइम, डोंट वरी, ठीक है। बिना एरो के तो टाइम आपका बचेगा ही। ये एरो बना के तो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो सी जो है ऊपर पहुंचा है, ये देखो यहाँ आपको दिख भी रहा होगा, ये सी ये यहाँ से यहाँ पे पहुंच गया। ये ओ है वो वी के आस, वी की जगह ले लेगा तो ओ ले लेगा जगह, क्यों? क्योंकि ये सेम बिहेव करते हैं ना, मैंने बताया था ना, ये जैसा यहाँ चलेगा वो यहाँ चलेगा, ऐसे ये चीज बताई थी मैंने। ये चीज मत भूलना यार कि B box C box A box A box B box जैसा कोई बिहेव करेगा। जो मैं फिर लिख देता हूं अगर कोई बीच में वीडियो को देख रहा है कि A box B box A A B box में जो काम होगा, जो बी सी बॉक्स में काम होगा, इसके जैसा कौन बिहेव करेगा बताइए? सी से डी सेम काम होगा और डी से ई सेम काम होगा।
ए से बी में क्या हुआ था देख लो, सेकंड ने फर्स्ट पोजीशन पे जगह ली थी, तो यहाँ पे भी सेकंड ने फर्स्ट पोजीशन पे जगह ली। सी से डी में देख, देख सकते हो आप, वी आ, आ चुका है यहाँ पे, ठीक है। तो अब मैंने कहा इधर आ जाएगा, ठीक है। चलो अब करते हैं कौन सी चीज को सोल्व, किसी भी चीज को कर लो, ठीक है। फर्स्ट एलिमेंट तो आपने देख लिया, सेकंड एलिमेंट को सोल्व करना है, सेकंड को कर लो कि यहाँ पे आ, अब आपने कहा ओ आएगा, ठीक है। अब देखो ओ ओ ओ, अब ये आपके एक गया दो गया। अब करते हैं सेकंड एलिमेंट को सोल्व करोगे क्या, टी और यहाँ पे भी टी, कोई फायदा है नहीं है। थर्ड एलिमेंट सोल्व कर लेते हैं, जहां पे लिखा हुआ है बी और जहां लिखा हुआ है आठ, देखते हैं भी बी आएगा या आठ आएगा थर्ड पोजीशन पे। तो यहां देखो टी कहां से आ रहा है भाई, इधर से उठ के इधर जा रहा है, इधर से उठ के इधर जा रहा है, इधर से उठ के इधर जा रहा है। तो बना दो भाई डायग्राम बस सेम, इक्वल टू इधर उठ के इधर जा रहा होगा, बिल्कुल जा रहा है, ये रहा इक्वल टू। ऐसे ही ऐसे ही इसमें देखो, इसमें देखो आठ कहां से आ रहा है, ये ये आठ आ रहा होगा यहां से, सेम सा डायग्राम है। ये पेन चेंज कर लें, पेन चेंज कर लेते हैं ताकि आपको क्लैरिटी आए। ये यहां उठ के जा रहा है, देख सकते हैं आप, ये रहा, पहुंच रहा है ना, इस पोजीशन से इस पोजीशन पे पहुंच रहा है। ये कौन सी फिगर है, बी फिगर है, ये सी फिगर है, ये डी फिगर है और ये आपकी ई फिगर है, ई फिगर है। बी से सी में एट ने ऐसे मूव किया है यहां से यहां पे। तो अब बताइए ये आपका ठीक है, चलो आपको ये चीज समझ आ गई, ये यहां जा रहा था। तो अब यहां ये भी तो ऐसी ही मूवमेंट करेगा, जैसी बी से सी में हुई वैसे डी से ई में होनी चाहिए, जैसी बी से सी में मूवमेंट हुई वैसे डी से ई में मूवमेंट होनी चाहिए। तो बी जो है वो उठ के यहां आ जाएगा, इस पोजीशन पे आ जाएगा। आपने थर्ड पोजीशन भी सोल्व कर दी, यहां बी आएगा और कहां दिया हुआ है ओ टी बी, ये लो आपका आंसर, ये हो जाएगा आपका गलत क्योंकि वहां पे आठ लिखा हुआ। ठीक है, क्लियर, बढ़े आगे। चलो टेंथ क्वेश्चन की तरफ आते हैं। टेंथ क्वेश्चन में आपको एक वही सेम मैंने जैसे बोला, कोई एक एलिमेंट सोल्व कर लो या दो एलिमेंट सोल्व कर लो, किसको उठाओगे, ठीक है। यहाँ ऑप्शन में जाएंगे, सबसे पहले पूरा क्वेश्चन नहीं सोल्व करेंगे, ऑप्शन में जाएंगे, सर, स्क्वायर स्क्वायर जेड जेड देख लेते हैं भाई, स्क्वायर की प्रायोरिटी है जेड की प्रायोरिटी है, पता चल जाएगा। जैसे यहाँ पे क्या बना है देखो, यहाँ पे कौन आया, ये आया, ये डी आया, डी, ये डी कहां से आया, ये उठ के यहां जा रहा है, ये उठ के यहां जा रहा है, ठीक है, दिख गया होगा आपको, ठीक है। आठ कहां से आया, आठ ने कुछ ऐसी हरकत की है, आठ भाई यहां से उठ के यहां जा रहे हैं, ठीक है। फिर वही बात कि पी उठ के ऊपर जा रहा है सीधा। अब दिख रहा होगा आपको थोड़ा सा क्लियरिटी कि जैसे यहां काम चल रहा है वैसे वहां चलना चाहिए। तो बस भाई सेम एरो बना दो, सेम एरो बना दो, येलो, तो ये उठ के यहां जाना चाहिए। इससे पता चल गया कि इस पोजीशन पे तो ये ठीक है, ये रॉन्ग है, ये रॉन्ग है, तो ये कंप्लीटली रॉन्ग है। अब मैं बात कर लेता हूं कि फर्स्ट और सेकंड में कौन सा ठीक है। अब इसका सेकंड एलिमेंट अगर आप सोल्व करेंगे जेड जेड, कोई फायदा नहीं है। कौन सा एलिमेंट सोल्व करें, बीच वाला कर लें क्या, ये वाला एलिमेंट सोल्व कर लें क्या, चलो ये कर लेते हैं। वी कहां से आ रहा है, वी कहां से आ रहा है बताइए। वी आ रहा है इस पॉइंट से इस पॉइंट पे, ठीक है। जेड कहां से आ रहा है, जेड कहां से आ रहा है, जेड आ रहा है यहां से इस पॉइंट पे। बस फिर हो गया क्वेश्चन। आठ आ रहा होगा यहां से यहां तक, देखो आ भी रहा है, तो ये डी आ जाएगा यहां पे, तो डी आ जाएगा यहां पे, तो डी बीच में आ जाएगा, मतलब उल्टा सा डी है ना ये, तो डी बीच में आ जाएगा, तो ये रहा डी, खत्म। ये आंसर हो गया, ये गलत हो गया। चलिए बढ़े आगे, सब समझ आ रहा है, बहुत अच्छे से आ रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर फिर भी दिक्कत हो रही है एक बार वीडियो को दोबारा देख लेना, कभी दिक्कत नहीं होगी इन टॉपिक में। आ जाओ इस क्वेश्चन पे आ जाओ, इलेवेंथ क्वेश्चन पे। बहुत सारे एलिमेंट है, हर एलिमेंट को सोल्व करोगे फिर वही बात पड़ेगी, टाइम से मात खा लोगे, कोई फायदा नहीं है। हम कोशिश करेंगे मिनिमल क्वेश्चन एलिमेंट को सोल्व करने की, ठीक है। तो अपन एक काम करते हैं, एस थ्री एस एल हम चूज करते हैं कि यहां कौन आएगा, इस पॉइंट पे कौन आएगा, ठीक है। इधर देखते हैं कौन आएगा। देखो एस थ्री एस एल, तो मैंने बोला बी बॉक्स को देखो, बी बॉक्स में उस पोजीशन को देखो जिसको आप सोल्व करना चाह रहे हैं। वी कहां से आया, कहां से आया वी? वी आ रहा है भाई यहां से यहां पे। सेम एरो यहां बना के देखो, ये वाला वी भी यहां पहुंचना चाहिए, पहुंच रहा है क्या? सेम एरो बन गया, ठीक है। जैसा मैं बता रहा हूं इतनी देर से, ए से बी में जो चलेगा, जो बी से सी में चलेगा, जो डी से, मतलब वर्क कर रहा है, बिल्कुल कर रहा है। अच्छा पेन चेंज कर लेते हैं, चलो बताओ अब ये एस कहां से आ रहा है? सॉरी सॉरी सॉरी, ये वी, ये वी आपने बता दिया, ठीक है कोई बात नहीं। एक्स कहां से आया? ये आ रहा है यहां से, ये आ रहा है यहां से, ठीक है। तो यहां पे कौन आना चाहिए? ये वाला एस आ जाना चाहिए, खत्म क्वेश्चन, ठीक है, समझ गए ना। ये ऊपर जा रहा है इस तरीके से, वी यहां पहुंच रहा है, पहुंच रहा है, ये वी यहां पहुंच रहा है, बिल्कुल पहुंच रहा है, देखो ये एक्स यहां जा रहा है, बिल्कुल जा रहा है। तो यहाँ पे सेम पैटर्न फॉलो करो, एस से एस, एस कहाँ पे लिखा हुआ है? यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है। तो मेरे पास अभी ये चल रहा है, ये चल रहा है, बट ये और ये तो गए कट, ठीक है। अब करते हैं कौन से एलिमेंट को सोल्व, किसी भी एलिमेंट को उठाओ, मैंने उठा लिया ये थर्ड एलिमेंट कि यहां कौन आएगा, इसको उठाते हैं, यहां कौन आएगा, इसको उठाएं, चलो करते हैं।
वही ट्रायंगल, ट्रायंगल देखूंगा, ट्रायंगल कहां से आया, थर्ड एलिमेंट की बात है तो सेकंड फिगर को देखूंगा सबसे पहले और उसमें देखूंगा कि ये ट्रायंगल कहां से आया, कहां से आया भाई ट्रायंगल, इस जगह से यहाँ पे आने की कोशिश की जा रही है, इधर से इधर, ठीक है। तो सेम टू सेम एक्स को भी नीचे उतार दो, आया क्या एक्स, बिल्कुल आया, कोई दिक्कत नहीं है, पैटर्न फॉलोड है। अच्छा वी इधर अब जो तीन आया है ये कहां से आया, वो कहोगे आप यहां से यहां आ रहा है, रुको पेन बदल, बदल देते हैं। ये जो तीन आ रहा है वो आ रहा है यहां से यहां पे, मतलब ये वाला यहां से, sorry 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 एक सेकेंड, हाँ हाँ, ये जो है ये उठ के आना चाहिए इस पोजीशन पे, एज पर येलो वाला एरो, ये यहां जा रहा था ना, तो इसकी ओ की मजबूरी है कि इधर जाना पड़ेगा। अगर ओ यहां पे आएगा तो भाई ओ सिर्फ इस जगह है, इस जगह नहीं है। फर्स्ट कट, थर्ड ठीक, खत्म क्वेश्चन। समझ पा रहे हो ना जो मैं बता रहा हूं आपको, बस आपको वो फिर से बता देता हूं भाई, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, ये ई है। जो काम ए से बी में हो रहा है और जो काम बी से सी में हो रहा है वैसा वैसा बिहेव करेगा सी से डी, और जो काम यहां हो रहा है वो काम बिहेव करेगा डी से ई। बस सारा चैप्टर इसी पे। ये जो मेन क्वेश्चंस है ना जिसमें बच्चे फंसते हैं वो सिर्फ और सिर्फ यही पर्टिकुलर चीज है। बढ़े आगे बारहवें क्वेश्चन पे, चलो किसको सोल्व करें आप बताओ। देखो अगर आप इसमें देखो सबसे पहले ऑप्शन आठ आठ नौ जीरो, मैं किसको सोल्व करूं, पहली चीज को सोल्व कर लेता हूं भाई। यहां पे क्या आएगा, इधर मैं एक अलग से बॉक्स बना के मैं ये कह रहा हूं कि इस चीज को सोल्व करना चाह रहा हूं, यहां क्या आएगा, ठीक है। इस जगह देखते हैं क्या आएगा मेरा। ये ओ नहीं बनाया मैंने यहाँ पे, मैंने चलो मैं एक ऐसे क्वेश्चन मार्क बना रहा हूं कि यहाँ क्या आएगा, ठीक है। चलो मैं पहले क्या देखूंगा, दो कहां से आया भाई ये देखता हूं। दो ने यहां से यहां जाने का मूड बनाया है, ठीक है। अगली बार यहां पे आ रहा है नौ, नौ कहां से आ रहा है, नौ आ रहा है भाई यहां से यहां, ठीक है। मैं एरो बना देता हूं दूसरे पेन से ताकि क्लैरिटी आए। इधर आ रहा है ऐसे, सेम बना दो एरो भाई, सेम बना दो आप। मैं कह रहा हूं आपको सोचने की भी जरूरत नहीं है, टाइम लगेगा भी नहीं। ये तो रेड वाला तो मैं आपके सामने फालतू बना के दिखा रहा हूं, मैं सीधा आठ को आगे उतार लूंगा, इतना अब प्रैक्टिस हो गई है। देखो इसको यहाँ पे आपने क्या बोला, दो एक्स पे जाएगा तो एल ऊपर आना चाहिए, आ भी रहा है देखो, ठीक है, अब बारी किसकी है, आठ की है सबसे आगे आने की, आठ की है सबसे इधर आने की, इस एरो के हिसाब से, इस एरो के हिसाब से आठ की बारी है, तो यहाँ पे कौन आ जाएगा, आठ आ जाएगा। आठ यहाँ पे भी दिया गया है, यहाँ पे भी दिया गया है, बट यहाँ नहीं दिया गया, यहाँ नहीं दिया गया। अब मेरे पास दो ऑप्शन है। अब आप कहेंगे कि मैं ओ ओ को सोल्व करूंगा तो आप गलत कर रहे हैं, एल एल को करूंगा तो आप गलत कर रहे हैं, आप कुछ भी सोल्व कर लीजिए। चलो कह लेते हैं कि आप करना चाह रहे हैं ये दो और एक्स को सोल्व, कि दो की जगह दो आएगा या सॉरी इस जगह कौन आएगा वो आप फाइंड आउट करना चाह रहे हैं। तो मैं वो जैसे मैंने आपको बताया कि उस मेथड को लगा लो पेन चेंज करके, ये ओ है, ये भाई साहब यहां आना चाह रहे हैं, आ जाइए। ये एल है, ये भी इधर ही आ रहा है, ये तो बहुत इजी हो गया, ये भी इधर आ रहा है, तो बस ये इधर आ जाएगा भाई, दो आ जाएगा बस, ये तो बहुत सिंपल हो गया था, आंसर हो जाएगा, खत्म। ठीक है, समझ आ रहा है? अब थोड़ा सा डर खत्म हो रहा है आपका, बढ़े आगे, चलो आगे बढ़ते हैं। ये यही सबसे टफ क्वेश्चन है जो FIGURE SERIES के, जो बच्चों को अक्सर परेशान करते हैं, टेंशन मत लेना इस चैप्टर की। चलो इसको देखते हैं क्या दिया गया है क्वेश्चन के अंदर। Five triangle O, two triangle और two circle triangle O triangle five, two circle triangle. ठीक है, तो भाई जब पांच दो पांच दो तो पांच वाला ऑप्शन होगा, मतलब मैं नंबरिंग की बात करूं, यहाँ पांच यहाँ दो, यहाँ पांच यहाँ दो, तो अब जो आएगा वो पांच वाला होना चाहिए, तो ये तो एक गया गया। ठीक है, सर्कल के अब देखते हैं, नंबर तो हमने सोल्व कर लिया, अब देखते हैं सर्कल की बात। ओ यहां से यहां मूव, देख रहे हो, फिर यहां से यहां मूव, ठीक है, फिर यहां से यहां मूव, फिर कहां आना चाहिए, इधर और आगे जाना चाहिए। ठीक है, तो वो ओ ने क्या किया, यहां से यहां मूव, फिर यहां से यहां गया है, फिर यहां से यहां गया है, फिर यहां से यहां गया है, तो ओ यहां पे पहुंच गया, ओ यहां पहुंच गया, तो आपके पास ये भी ऑप्शन आ गया, ये भी आ गया, अभी मतलब आपका ये और कट गया। अब बात करते हैं ट्रायंगल की। ट्रायंगल को देखो, यहां से यहां आया है, ये दिख गया होगा आपको, फिर गया सीधा ऊपर, बिल्कुल ऊपर यहां पहुंच गया, फिर आ गया नीचे, देख रहे हो आप, ये आ गया नीचे, यहां से ये आ गया नीचे, अब यहां से और नीचे आ जाएगा, यहां आ जाएगा, ये आ गया, खत्म क्वेश्चन। ये तो करवाने वाला क्वेश्चन नहीं था, थोड़ा तो दिमाग लगाओ यार, कैसे कैसे मूवमेंट हो रही है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। ठीक है, बढ़े आगे, चलो फोर्टीन क्वेश्चन, इसमें क्या किया गया है देखते हैं भाई। चार एलिमेंट है, एक दो तीन चार, किसी को भी सोल्व कर लो, कैसे करोगे, ये आपका थोड़ा सा अलग तरीके से सोल्व होगा, ये आपका वो क्वेश्चन नहीं है जिस तरीके से अभी अपन ने प्रैक्टिस किए क्वेश्चन, उनकी आप मल्टीप्लेक्स प्रैक्टिस करो, आपसे वो क्वेश्चन तो नहीं फंसेंगे जो मैंने आपको बताए। ठीक है, ए से बी, बी से सी वाले वो नहीं फंसेंगे। अब आते हैं आपके थोड़े से अलग क्वेश्चन, थोड़े से अलग दिखने वाले, अब इनको सोल्व करते हैं।
मैं एक काम करता हूं, इसमें मैं देखता हूं, देखो एरो कभी यहां जा रहा है, फिर वो एक छोड़ के यहां जा रहा है, फिर वो इधर आ जा रहा है, फिर ऐसे ऐसे हो रहा है। मैं इनको एक एक एलिमेंट को उठा लेता हूं, एक दो तीन चार, ये मैंने पोजीशन मार्क की है, एलिमेंट मार्क नहीं किया। मैं इसको देखता हूं पहले, ये जो एरो है इसकी मूवमेंट को देखता हूं मैं। वन से टू पे गया है पहले, वन से टू पे गया, वन से टू पे गया, देखो टू पे है ना, ठीक है। फिर ये गया टू से फोर पे, फिर गया टू से फोर पे, फिर आया फोर से थ्री पे, फिर आया फोर से थ्री पे, फिर आया थ्री से वन पे, फिर आया थ्री से वन पे, ठीक है। मेरे को एक बात बताओ, यहां पे दो का गैप, यहां पे दो का गैप, यहां पे सॉरी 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 यहां पे एक का गैप है भाई, यहां दो का गैप, यहां एक का गैप, यहां दो का गैप। अब जो गैप होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, एक का गैप होना चाहिए, ठीक है। अब जो गैप होना चाहिए वो एक का गैप होना चाहिए। तो मैंने यहां से क्या फाइंड आउट किया कि अगर बंदा कोई एक पे खड़ा है अब, तो वो जाएगा भाई जस्ट दो पे, क्योंकि एक का ही गैप होना चाहिए। और दो पे जाएगा तो दूसरी पोजीशन पे यहाँ पे कौन हो जाएगा, एरो हो जाएगा दूसरी पोजीशन पे। और दूसरी पोजीशन पे एरो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे है। मतलब अभी मेरे नजर में सॉरी ये दो ऑप्शन गए हैं कट, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे, मैं बात करता हूं किसकी, किसी भी एक एलिमेंट को और उठा लो, इसको उठा लिया, मैं उठाता हूं ना ज्यादातर इसमें ऐसे किया करो आप, एक्सट्रीम वाले उठाएगा तो ज्यादा आसान होता है आपके लिए। सर्कल उठा लेते हैं, सर्कल उठा लिया, सर्कल की मूवमेंट देखो चार से तीन पे आई है, चार से तीन पे आई है सर्कल की मूवमेंट, चार से तीन पे पहली बार। उसके बाद तीन से आया वो एक पे, तीन से आ गया एक पे, यहां दिख रहा होगा एक पे। अब वो एक से गया है दो पे, सर्कल एक से गया है दो पे, उसके बाद दो से गया है वो चार पे, दो से गया है वो चार पे। गैप बता दो, यहाँ पे एक का, यहाँ दो का, यहाँ पे एक का, यहाँ पे दो का। अब जो आना चाहिए वो गैप के अनुसार आना चाहिए, एक का गैप आना चाहिए, एक दो एक दो एक, एक दो एक दो एक, एक का गैप, मतलब चार से ज्यादा इंटरचेंज नहीं करना उसको। कहाँ जाना है, तीन पे जाना, कहाँ जाना है, तीन पे, चार से तीन पे देख लो, मतलब इस पोजीशन पे जो होना चाहिए तीसरी पोजीशन पे, ये एक पोजीशन है, ये एक पोजीशन है, वन टू थ्री और फोर, थर्ड पोजीशन पे ओ होना चाहिए। थर्ड पोजीशन पे यहाँ पे ओ है, बट यहाँ पे थर्ड पोजीशन पे क्रॉस है, ये हो जाएगा, ये आंसर नहीं। समझ गए? ये थोड़ा सा अलग पैटर्न है, वो थोड़ा सा अलग पैटर्न था क्वेश्चन का जो अपन पहले कर रहे थे, ठीक है। हम हर पैटर्न डिस्कस करेंगे जो जो बच्चों को तकलीफ देते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं पंद्रहवें क्वेश्चन पे।
ये आपका आता है एरो का क्वेश्चन, और ये मैंने अभी जो क्वेश्चन डाले हैं कुछ तीन चार क्वेश्चन, ये है सेकेंड मार्च का क्वेश्चन है, ठीक है, सीजीएल मेंस 2022। उसमें से मैंने दो तीन क्वेश्चन लिए जो अच्छे लगे मुझे, वो काफी तकलीफ की थी इन क्वेश्चंस ने भी बच्चों को, इनको डिस्कस कर लेते हैं। यहां देखो, यहां से आपका अगर कोई फिगर स्टार्ट हो रहा है, ये लास्ट एरो है, ठीक है, लास्ट एरो मतलब जहां से बन रहा है, ऐसे ऐसे करके क्वेश्चन बन रहा है, ठीक है। अब आपका ये एरो मतलब आपने एक अगल, अगली फिगर में जब भी आपने क्वेश्चन बनाना स्टार्ट किया तो आपने एक भी जगह नहीं छोड़ी, आपने सीधा यहां से स्टार्ट कर दिया, बिल्कुल जगह बिना छोड़े यहां से स्टार्ट कर दिया क्वेश्चन, यहां से ही स्टार्ट कर दिया, इस पोजीशन से ही स्टार्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद आपने क्या किया, एक जगह छोड़ दी, ये वाली, ये वाली जगह आपने छोड़ दी, आपने यहां से स्टार्ट किया, ठीक है। पहले आपने एक जगह छोड़ी, एक भी जगह नहीं छोड़ी, सॉरी, पहले आपने एक भी जगह नहीं छोड़ी यहाँ पे, और आपने यहीं से क्वेश्चन स्टार्ट कर दिया। फिर आपने एक जगह छोड़ी और यहाँ से स्टार्ट किया, फिर आपने एक भी जगह नहीं छोड़ी और यहाँ से बनाना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। अब आप क्या करोगे, एक जगह छोड़ोगे यहाँ से, ठीक है, समझ रहे हो। मैं आपको थोड़ा अच्छे समझाता हूँ ये चीज, ध्यान से देखो, दोबारा देखो ताकि क्लैरिटी मिले। यहां देखो, आपको दिख रहा होगा, जैसे मैं पोजीशन मार्क कर देता हूं, थोड़ा क्लैरिटी ज्यादा आएगी। जैसे one two three four five six seven आठ, आठ पोजीशन मैंने मार्क करी है। देखो पहले जो आपका बना हुआ है फिगर, वो बना हुआ है वन से लेके एट पे, वन से लेके एट तक बना हुआ है, मतलब वन से लेके सिक्स तक बना हुआ है, सॉरी, मतलब आपका वन से आप स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है। फिर आप कहाँ क्या कहाँ से स्टार्ट कर रहे हो, मैं फिर से मार्क कर देता हूं, one two three four five six seven eight. आपका जो नेक्स्ट फिगर स्टार्ट हुआ, फर्स्ट फिगर जो आपका ए फिगर जो स्टार्ट होता है, ए बी सी डी ई, ऐसे मार्क कर देते हैं। ए फिगर जो स्टार्ट हो रहा है वो आपका हो रहा है वन से, बी फिगर जो स्टार्ट हो रहा है वो आपका हो रहा है टू, टू से। देखो टू से स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे। एक सेकेंड, मुझे बहुत अच्छे समझाना है आपको ये क्वेश्चन, इसलिए मैं टाइम ले रहा हूँ थोड़ा सा, समझिए इस चीज को, जिनको भी दिक्कत आई है, काफी ये क्वेश्चन पूछा गया था। ये सेकंड यहां से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। और जो सी फिगर है आपकी, सी फिगर है वो कहां से भाई स्टार्ट हो रही है, सी फिगर आपकी स्टार्ट, फिर से नंबरिंग कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, one two three four five six seven eight. C figure आपकी स्टार्ट हो रही है फोर से, डी फिगर कहां से स्टार्ट हो रही है? आपने इसको वन दिया हुआ है, इसको टू, इसको थ्री, इसको फोर, इसको फाइव, इसको सिक्स, इसको सेवन, इसको एट। डी फिगर आपकी स्टार्ट हो रही है पांच से। देखो गैप देखो आप, एक का मतलब गैप दिया भी नहीं, प्लस वन कर लो कोई बात नहीं, यहाँ पे दो का, यहाँ पे प्लस वन, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा प्लस टू। आप सेवेंथ पोजीशन से उसको स्टार्ट करने वाले हो। ई फिगर में जो आपका बनाने वाले ना, वो आप कहां से स्टार्ट करोगे? One two three four five six seven और ये एट। मतलब आप यहां से स्टार्ट करो, आपको जो स्टार्ट करना है वो काम यहां से स्टार्ट करना है, इस पोजीशन से स्टार्ट करना है। बट अब यहां से कौन स्टार्ट हो रहा है, देखो ये तो गलत हो गया, ये यहां से स्टार्ट हो रहा है, ये अब ये आपका रडार में है, ये भी आपका रडार में है, ये आपका गलत हो गया। आपके पास अभी भी दो ऑप्शन अवेलेबल है, सेकंड या थर्ड। अब एरो की बात आती है, एरो देखते हैं। एरो देखो आप, ये मैं बड़े बड़े बना देता हूं, सिर्फ लास्ट एरो की बात करेंगे। इसका मुंह ऊपर की तरफ दिया गया है, इसका मुंह इधर दिया गया है, सिर्फ लास्ट एरो जहां से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, फर्स्ट एरो सॉरी, इसका मुंह दिया गया है इधर। अब यह क्वेश्चन यहां से स्टार्ट, इसका मुंह दिया गया है इधर। आप खुद देखिए एरो जो है वो क्लॉकवाइज घूम रहे हैं, इधर फिर इधर फिर इधर फिर इधर। अब बारी किसकी है? ऊपर जाने की। फिर से ऊपर वाला एरो एक ही है, ये गया, ये कट गया। नीचे एरो तो नहीं आएगा क्योंकि एरो देख लो आप, ऊपर फिर साइड में फिर नीचे फिर साइड में इधर, मतलब ये एक इनको जब सबको जोड़ दोगे, ये इधर आ गया, ये इधर आ गया, ये इधर आ गया, ये इधर आ गया, सॉरी, अब बारी किसकी है? ऊपर वाले एरो, इसलिए ऊपर वाला एरो और ये क्वेश्चन हो गया। आ गया समझ अच्छे से? अब नहीं फंसेगा ये क्वेश्चन, और इस टाइप का क्वेश्चन नहीं फंसेगा। और मैंने आपको इतना ज्यादा डिटेल में इसलिए बताया क्योंकि सेम क्वेश्चन आने की संभावना है, क्योंकि अदर क्वेश्चन, अदर एग्जाम में भी ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, थोड़ा सेम सा है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। ये भी आपके मेंस का ही है, मेंस 2022 का ही क्वेश्चन है ये आपका, सीजीएल मेंस, ठीक है। चलो देखते हैं क्या क्वेश्चन है। फिर से मार्किंग कर ले, ज्यादा आसान रहेगा। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, मार्किंग वाला क्वेश्चन है ये। प्लस जो है, अच्छा देखो इसमें एक चीज है, प्लस डॉलर हैशटैग कह देते हैं, अनइक्वल कह देते हैं, infinity, A dollar A plus dollar unequal infinity, B A dollar unequal infinity. एक एलिमेंट जो है वो गायब हो रहा है और एक नया एलिमेंट को वो इंट्रोड्यूस कर रहे हैं।
समझ रहे हैं इतनी चीज? तो मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूं, अगर आपने इसको इसको पढ़ लिया लास्ट में तो एक नया एलिमेंट आना चाहिए, ए बी सी डी आना चाहिए, ए बी सी डी और इन्फिनिटी होना चाहिए साथ में। एक गायब हो जाएगा, ये गायब हो जाएगा, A B C D infinity, A B C D infinity, A B C infinity, ये तो गया। इतनी चीज समझ आ गई। अब बढ़ते हैं आगे कि कैसे करना है सोल्व क्वेश्चन। एक ऑप्शन एलिमिनेट हो गया, ठीक। One two three four five mark कर दिया मैंने। अब देखो दो तीन चार पांच छह सात आठ, ये कौन सी पोजीशन है? चार पांच छह सात आठ, ये कौन सी पोजीशन है? ये वाली, यहां से स्टार्ट होना क्वेश्चन। ये है सात, ये आठ, ये नौ, ये दस, ये ग्यारह। मैं इनको ऐड कर दे रहा हूं, ये चलो मतलब आपको जो करना है आप ऐड कर लीजिए या फिर आ, फिर से वही रिपीट कर दीजिए वन टू थ्री, आपकी मर्जी है। वैसे ऐड कर लोगे तो थोड़ी ज्यादा समझ आएगी चीजें, आठ नौ दस ग्यारह बारह ऐसे करके, है ना। चलो अब आपका देखो यहाँ पे जो फर्स्ट ए फिगर है, इसको ए फिगर नाम दे रहा हूं, इसको बी दे रहा हूं, इसको सी दे रहा हूं, इसको डी दे रहा हूं, इसको ई दे रहा हूं। ए जो है वो कहां से स्टार्ट हो रहा है? वो वन से स्टार्ट हो रहा है। बी कहां से स्टार्ट हो रहा है? बी स्टार्ट हो रहा है टू से। सी कहां से स्टार्ट हो रहा है? फोर से। डी कहां से स्टार्ट हो रहा है? सेवन से। गैप देख लो। ई कहां से स्टार्ट होगा? ग्यारहवीं पोजीशन से, जिसको आप ग्यारह बोल रहे हो उधर से स्टार्ट होगा। ग्यारह मतलब यहां से, यहां आना चाहिए आपका एलिमेंट, ठीक है। और नया एलिमेंट जो आप इंट्रोड्यूस करते हैं वो एलिमेंट यहां आना चाहिए। कहां से पता चला ये चीज? देख सकते हो आप यहाँ पे, यहां देख सकते हो आप, जब आपने प्लस को भेजा और ए नया लेके आए, वो ही तो यहां से स्टार्ट हुआ था। फिर बी भाई नए आए थे, वो यहां से स्टार्ट हुए। फिर सी भाई नए आए, वो यहां से स्टार्ट हुए। तो अब डी भैया नए आएंगे, वो कहां से स्टार्ट होंगे? वो यहां से स्टार्ट होंगे, ग्यारहवीं पोजीशन से। और ऐसा कौन से ऑप्शन में दिया गया है? वो यही दिया गया है, डी यहां पे लगा के, ठीक है, ये रहा। और डायग्राम कैसा बनेगा कि वो तो मैंने बता ही दिया था, ग्यारह के बाद बारह तेरह, इसको हम बारह बोल रहे हैं, इसको तेरह बोल रहे हैं, इसको चौदह, इसको पंद्रह। क्या डायग्राम ऐसे बनेगा कि ग्यारह दस आठ नौ? नहीं, ये भी गलत, ये भी गलत, ये सही। अब आ रही है क्लियरिटी, I hope आपको समझ आ रहा हो। बस इसमें मूवमेंट करवा रहे हैं, ए को वन पे, वन से स्टार्ट कर रहे हैं, कहां से, वेयर we are starting.
From where we are starting, वो मैंने इसमें लिखा है। वन से स्टार्ट हो रहा है, टू से स्टार्ट हो रहा है, फोर से स्टार्ट हो रहा है, सेवन से स्टार्ट हो रहा है, इलेवन से स्टार्ट हो रहा है, ऐसे करके, है ना। ये भी मेंस सीजीएल 2022 का क्वेश्चन था, समझ आ गया। ऑलमोस्ट सेम था फिफ्टीन से रिलेटेड। आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन आपका सीएचएसएल मेंस का है 2022, 26 जून को आपका एग्जाम हुआ उसका, ठीक है। चलो यहां देखिए, म्यू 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 म्यू, कोई फायदा नहीं है पहली लोकेशन को इस, इस, इस पॉइंट को सोल्व करके, इसको करके कोई फायदा नहीं। हम किसको करें, इसको कर लेते हैं यार। ये देखो, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, अलग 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 एलिमेंट है, इसको कर लेते हैं। अगर ये पता चल जाए तो फायदा हो जाएगा, ठीक है। चलो करते हैं फिर इसको, इसको ही करते हैं। यहां कौन आ रहा है भाई, ये, ये कहां से आया, ये आया था यहां से उठ के यहाँ पे। अब यहाँ कौन आ रहा है, यही उठ के आ रहा है बस, तो ये ऐसे बस, ये बीच में ओमेगा आ जाएगा, खत्म क्वेश्चन, देर ही नहीं लगी अब तो। तो घबराना नहीं है। देखो नो नो एलिमेंट है, अगर आप ऐसे पूरा पूरा सोल्व करोगे ना हर एलिमेंट की लोकेशन, जैसे म्यू कहाँ आएगा, आपने म्यू सोल्व किया, फिर आपने सोचा कि मैं ये, ये जो ये ऐसी सी फिगर बनी हुई है, ये वाला एलिमेंट जो है इसको सोल्व करूं, तो भाई क्या फायदा है, आप कर रहे हो टाइम वेस्ट। आपको बचाना है टाइम, आपका टाइम ही इंपॉर्टेंट है ऐसे टिपिकल एग्जाम में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, एटीन्थ क्वेश्चन। देखो एटीन्थ क्वेश्चन में क्या हो रहा है, ये यहाँ मूव कर रहा है, ये देख लीजिए, और ये ऊपर मूव कर रहा है, और ये हो जा रहा है गायब क्योंकि नया एलिमेंट आ गया। सेम चीज यहाँ पे हो रही है, ये आ रहा है यहाँ पे, ये आ गया, ये जा रहा है यहाँ पे, ये देखिए, और ये गायब हो जाता है, मतलब यहाँ पे नया एलिमेंट आ गया। अब ये आ जाएगा यहाँ पे, बना लो, बनाना है तो बना लो भाई, ये आ जाएगा यहाँ पे, ये भाई चले जाएंगे सबसे ऊपर वाई। अब देख लो ये और वाई, ये गया, ये और वाई, ये भी बच गया, ये, ये भी गया। अब बच गए अपने पास दो ऑप्शन। अब ये कह रहे हैं कि कोई नया एलिमेंट, यहाँ पे देख रहे हो आप, यहाँ पे ये ओ गायब हुआ था तो यहाँ ट्रायंगल बना था, ट्रायंगल गायब हुआ, सॉरी ये स्क्वायर गायब हुआ तो यहाँ पे वाई बना। अब ये ट्रायंगल फिर से गायब होगा तो कुछ नया एलिमेंट बनेगा, और नया एलिमेंट क्या बनेगा वो आपको देखना है। तो ट्रायंगल तो नहीं आएगा, क्या ये ट्रायंगल रिपीट हो सकता है क्या यहाँ पे आने के लिए? नहीं होगा, ट्रायंगल तो रिपीट नहीं होगा, और ट्रायंगल रिपीट नहीं होगा तो ये भी नहीं होगा, ये कुछ नई सी फिगर बनेगी। समझ रहे हैं? आसान क्वेश्चन, बिल्कुल सिंपल। इस टाइप के क्वेश्चन तो मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूं कि आप बना लेते हैं, और अगर कोई नहीं बना पाता तो मैंने थोड़े से इस टाइप के भी क्वेश्चन ले लिए ताकि आपकी सारी वैरायटी जो है वो कवर हो सके। और ये है सारे प्रीवियस ईयर सीएचएसएल और सीजीएल के ही क्वेश्चन है, ठीक है, जो पिछले दो सालों में पूछे गए हैं। बहुत ज्यादा अच्छे क्वेश्चन। चलो देखो हमारे सामने दिए गए हैं दो दो एरो। हम पहले इस ए एरो बोल देते हैं इसको, B arrow, A arrow, B arrow, A B A B. A arrow को सोल्व करते हैं पहले। देखो ए एरो क्या कर रहा है, जा रहा ऊपर, अगली फिगर में भी ऊपर, अगली फिगर में इधर, अगली फिगर में इधर, है ना। देख रहे हो, इधर इधर सीधा है, इधर सीधा है, पहली फिगर में, दूसरी फिगर में, तीसरी में, चौथी में, फिगर में ऐसे ऐसे है। बी एरो को देखो, ऊपर गया, इधर गया, नीचे आ गया, इधर आ गया। अब आप खुद ही बता दीजिए कि कहाँ पोजीशन होनी चाहिए। मेरे हिसाब से अब आपको क्वेश्चन को समझ आ गए हैं। ए एरो की जो लोकेशन होएगी वो ऐसी होएगी, अगर कोई ऐसे गया है, अब बारी आ गई उस, ऐसे करके कोई इधर मुड़ गया, अब बारी उसकी इधर जाने की है, तो ए एरो तो इधर आ जाएँगे। ठीक है, बात अब बी एरो की है। बी एरो ने क्या किया, इधर गया, फिर अगली बार इधर, फिर अगली बार इधर, फिर अगली बार इधर। अब बी एरो को फिर से ऊपर जाने की बारी आ चुकी है, बी एरो आपका ऊपर बनेगा। ठीक है, बढ़े आगे। ऐसा कोई ऑप्शन दिया गया है? एक ही ऑप्शन में ऐसा दिया गया है। तो दो अलग अलग एरो के क्वेश्चन भी आपको ऐसे सोल्व करने पड़ेंगे। तो एक एक फिगर मत माने, दिमाग को कंफ्यूज ना करें, दो अलग अलग एरो मान के सोल्व कर लो क्वेश्चन को, समझ गए? बढ़ जाते हैं आगे। देखो ये क्वेश्चन आ गया आपके अपने सामने, ट्वेंटियथ क्वेश्चन। मैं इनमें नंबरिंग करके कर लेते हैं इस क्वेश्चन को, थोड़ा आसान रहेगा। वन टू, इधर थ्री कर देते हैं, इधर फोर कह देते हैं, क्योंकि ये देखो ये, ये थ्री आइटम है, ये फोर्थ आइटम है। मेरे को एक बात बताओ, जो आपका ये वाला फिगर है, फर्स्ट से, फर्स्ट से कहां चली गई, फोर्थ पे चली गई, फर्स्ट से फोर्थ पे चली गई, ठीक है। और जो सेकंड फिगर है वो आपकी आ गई थर्ड पे, सेकंड फिगर थी वो आपकी पहुंच गई थर्ड पे, और फर्स्ट वाली पहुंच गई आपकी फोर्थ पे, दिख रहा है ना। उसके बाद जो थर्ड वाली है वो फर्स्ट पे आ गई फिर से, थर्ड वाली फिर से फर्स्ट पे आ गई, लेकिन फोर्थ वाली का क्या हुआ, फोर्थ वाली कहां चली गई? फोर्थ वाली वैसे गई है एक्चुअल में सेकंड पे, बट गायब हो जा रही है, डिसअपियर, और उसकी जगह कोई न्यू एलिमेंट आ जा रहा है। देख सकते हैं आप, फोर्थ गई है यहां पे, ये देखो, बट कोई नया एलिमेंट आ रहा है, आ रहा है ना नया एलिमेंट। तो बस अब यही पैटर्न को लगाना है, लगा दे।
देखो ये वाला जो था फर्स्ट, वो कहाँ जाएगा, वो जाएगा थर्ड पे, ओ सॉरी फोर्थ पे गया हुआ है, फर्स्ट फोर्थ पे। और जो यहाँ था वो कहाँ जाएगा, वो यहाँ जाएगा, ये आया हुआ है। अब ये भैया आ जाएंगे यहाँ पे नीचे और ये ऊपर जाएंगे, बट कोई नया एलिमेंट ही आएगा। नया एलिमेंट मतलब ये नीचे आएंगे, ठीक है मैंने कह दिया नीचे आएंगे, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, ये तो गलत हो गए, लेकिन ऊपर जाके कोई नया एलिमेंट आएगा। यहाँ पे नया एलिमेंट सिर्फ यहाँ दिया गया है, यहाँ नहीं दिया गया, तो ये आपका आंसर है। क्लैरिटी आ रही होगी आपको कैसे वैसे मैं जैसे आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। बढ़ते हैं आगे ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन। इसमें आपका देखो, इससे देखते हैं, सर्कल से देख लेते हैं। ये आपका सेमी सर्कल है, क्वार्टर सर्कल है, सेमी सर्कल है, क्वार्टर सर्कल है, सेमी सर्कल है, क्वार्टर सर्कल आ जाएगा, semi circle, quarter circle, semi circle, quarter circle, semi circle, अब आएगा quarter circle, quarter circle, quarter circle, quarter circle, quarter circle. वैसे भी सभी में क्वार्टर सर्कल ही बना, ठीक है। अब बात करते हैं कि क्वार्टर सर्कल किस शेप का होगा। देखो सेकंड फिगर में क्वार्टर सर्कल यहां वाला भरा हुआ है। फोर्थ अगर बात करूं इसकी सेकंड, इसको फोर्थ, इसको सिक्स्थ कह दूं, फिर उसके बाद में वो यहां वाला भरा हुआ है। थोड़ा सा भी माइंड काम कर रहा हूं तो आपको पता चलेगा भाई यहां वाला भरा होना चाहिए, यहां भरा हुआ है, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, बस क्वेश्चन सोल्व। अपने को दूसरी फिगर को सोल्व करना ही नहीं। तो मैं आपको ये क्वेश्चन क्यों डाल रहा हूं, देखो आसान है, कर सकते हैं, बट आप कैसे कैसे टाइम बचा सकते हैं मैं ये बता रहा हूं। साइड में जो ट्रेपीजियम दिया गया है उसको सोल्व करने की जरूरत नहीं है, समय बचाओ, आप आराम से कंफर्ट पाओगे क्वेश्चन को, आ, दूसरे जो टफ क्वेश्चन होंगे उनके साथ में ज्यादा खेल पाओगे। बढ़े आगे बाईसवां क्वेश्चन। बाईसवें क्वेश्चन में क्या हो रहा है कि जेड जो है वो यहां आ गया, ठीक है, दिख गया। उसके बाद स्टार, ठीक है, स्टार भी यहां आ गया। और जेड जब मूव किया तो अपनी जगह एक नई पोजीशन से छोड़ गया, नया एलिमेंट छोड़ गया। जैसे स्टार जब यहां मूव किया तो एक नया एलिमेंट छोड़ गया, बस फिर तो क्या ही रह गया यार। अगर ये यहां मूव करेगा तो ये तो यहां आ जाएगा और खुद की जगह कोई नया एलिमेंट छोड़ जाएगा, न्यू एलिमेंट। देखते हैं क्या छोड़ के गए। अब ये यहां है, यहां है, यहां है, ठीक है, और अपने को पता है भाई इस जगह छोड़ के जाएगा, क्योंकि मूवमेंट जो हो रही है वो हो रही है इस तरीके से, इस तरीके से मूवमेंट हो रही है, ऐसे नहीं हो रही मूवमेंट कि यहां छोड़ रहा हूं, ये तो गलत, ये भी गलत। अब एक बात बताओ, जेड दोबारा आएगा क्या? जेड तो पुराना एलिमेंट है ना जो ऑलरेडी गायब हो चुका है। एस कोई नया एलिमेंट कंसीडर करना है, एस।
यहाँ देखो जेड खत्म हुआ था तभी तो वो स्टार बना था, फिर स्टार खत्म हुआ तो फिर वो, वो ये बन गया, तो वो खत्म हो जा रही है एक चीज, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या आएगा, आपको एस डालना पड़ेगा, नया एलिमेंट डालना। ये आपका एक अलग सा क्वेश्चन था। बढ़े आगे ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन पे। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन पे देखो, ए बी, पहले नंबर देख, अल्फाबेट देख लेते हैं। ए बी सी गायब है, डी ई एफ गायब होगा, जी एच आई गायब होगा, फिर जे के, ठीक है। तो मतलब जी एच होने चाहिए अपने क्वेश्चन में, जी H G H G H G H, ठीक है, कोई बात नहीं। उसके बाद अब देख लेते हैं भाई शेडेड पार्ट जो है आपके स्क्वायर का या रेक्टेंगल जो भी दिया गया है ये कहाँ बनेगा, इसमें यहां दिया गया है। जैसे एक ये बना लेते हैं, ये पार्ट भरा हुआ है पहले वाले का, ठीक है। सेकंड वाले फिगर में, सॉरी हाँ सही सही सही, सेकंड वाली फिगर में ये पार्ट भरा हुआ है। ये फर्स्ट फिगर है, ये सेकंड फिगर है, ये थर्ड फिगर है, ये फोर्थ फिगर है। सेकंड वाली फिगर में ये भरा हुआ है, फोर्थ फिगर में ये भरा हुआ है, तो थर्ड फिगर में क्या भरा होना चाहिए भाई? थर्ड फिगर में ये वाला पार्ट भरा होना चाहिए, तभी तो फोर्थ फिगर में ये चीज भरी है, ठीक है, ये वाली फोर्थ फिगर। तो थर्ड फिगर की बात कर रहे हैं ना अपने को, तो आंसर थर्ड फिगर में निकालना है। थर्ड फिगर में ये अपना रिक्वायर्ड पार्ट होगा। समझ पा रहे होंगे यार, इतना तो कोई इसमें, इसमें तो कुछ टफ नहीं है कि कौन सा भरा होना चाहिए। ये वाला पार्ट भरा होना चाहिए, बिल्कुल सिंपल सी बात है। ये पार्ट भरा होना चाहिए, ये पार्ट भरा होना चाहिए, ये वाला गलत हो गया। अभी ये भी रडार में है, एक ही पार्ट हम अभी तक निकाल पाए हैं। अब मुझे एक बात बताओ, जब ये भरा होना चाहिए, ये क्या है? लाइट साइड, ये क्या है? डार्क साइड, ये क्या है? डार्क साइड, ये लाइट साइड, ये लाइट और ये डार्क। डार्क साइड आप एक चीज देख रहे होंगे, जहां डार्क साइड है वहां छोटा अल्फाबेट है, मतलब छोटा लिख लेते हैं यार, स्मॉल तो क्या लिखे, छोटा अल्फाबेट है। और जहां लाइट साइड है ना, वहां आपको एक चीज दिख रही होगी, बड़ा अल्फाबेट है, दिख रहा है क्या आपको? ये देखो डार्क साइड छोटा और बड़ी साइड, बड़ी साइड जो, सॉरी लाइट साइड में बड़ा। तो डार्क साइड में आपका जी होना चाहिए, लाइट साइड में छोटा होना चाहिए। डार्क साइड में बड़ा, लाइट साइड में छोटा।
ये भी पॉसिबल है, ठीक है। और ये तो वैसे ही गलत हो गया, ये तो हम वैसे भी गलत कर चुके थे। और ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि इसमें तो आपको साइड के अराउंड ही रखने। अब बात करते हैं इन दोनों में से क्या होगा, इन दोनों में से क्या होगा। आप खुद एक पैटर्न देख लीजिए, ए बी, उसके बाद डी ई, उसके बाद अब लिखने की जो बारी आएगी ना वो इस तरीके से रहेगी। अच्छा ये तो, अच्छा हाँ मैंने खुद नहीं बताया ना कि लाइट साइड आपका बड़ा अल्फाबेट, अल्फाबेट होना चाहिए, तो ये तो लाइट साइड के सामने जी लिख दिया ना, छोटा लिख दिया, तो ये वैसे ही गलत हो गया, तो ये ठीक होगा। ठीक, अब बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन पे। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है, विजुअलाइज करना है, लॉजिकल रीजनिंग लग रही है यहाँ पे, कोई आपकी ऐसे कोई नॉन वर्बल नहीं है वाली बात। ये नॉन वर्बल तो मैं वहां पे मानता हूँ कि स्पीड से आप किसी चीज को कर देंगे, ये तो बस आपको देख देख के बस स्टार वगैरह ये कहाँ, मतलब कि लाइट साइड क्या डार्क साइड क्या, कोई इसमें बड़ी बात नहीं। चलो चौबीसवां क्वेश्चन पहले देख लेते हैं। एरो कोई इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, इधर जा रहा है एरो, सेकंड फिगर में इधर जा रहा है भाई, अगली बार एरो आना चाहिए इधर, तभी तो फोर्थ फिगर में इधर जा रहा है, तो थर्ड फिगर में एरो इधर जाना चाहिए। काट दो इसको, अब बचती है अपने पास तीन ऑप्शन, ठीक है। अब पढ़ते हैं अल्फाबेट U W X V, अच्छा you we x W, देखो ऐसा दिख रहा है आपको, यू लिखा हुआ है, इधर लिखा हुआ है, इधर एक्स लिखा हुआ है, इधर डब्ल्यू, डब्ल्यू एक्स एक साथ होता है, you we एक साथ होता है। सेम यहां लगा दें क्या, यहां पे वाई होना चाहिए, वाई जेड, ऐसे यहाँ पे सेम लगाने की कोशिश कर रहा हूं, वाई जेड, एक्स के साथ में यहाँ पे कौन आना चाहिए, डब्ल्यू आना चाहिए, डब्ल्यू एक्स, ताकि नीचे बन जाए पेयर। तो देख लो है कहीं ऐसा, मैंने क्या बोला, यहाँ पे वाई और यहाँ डब्ल्यू कुछ है, वाई डब्ल्यू ये गलत, वाई डब्ल्यू ये गलत, वाई डब्ल्यू ये सही। तो क्वेश्चन समझ रहे हैं, बढ़े आगे, ठीक है। अच्छा लग रहा है क्वेश्चन, अब समझ आ रही है थोड़ी, FIGURE SERIES का डर खत्म हो रहा होगा। इस पे आते हैं, यहां देखो, अगर मैं यहां पे एक दो लाइन ड्रॉ कर दूं, दो लाइन, तीन और चार, तो ये फिगर बन जाती है। मतलब मैंने पहले चार लाइंस ड्रॉ करी, अब मैं यहाँ पे एक दो तीन लाइन ड्रॉ करूं तो ये बन जाती है। फिर मैंने तीन लाइंस ड्रॉ करी, अब मैं यहाँ पे एक दो तीन चार, चार लाइन ड्रॉ करूं तो फिर मेरी ये वाली फिगर बन जाती है। मतलब चार लाइन तीन लाइन। अब मैं तीन लाइन ड्रॉ करके देखता हूं, एक दो तीन, ये वाली फिगर बन गई। तो मतलब कुछ नहीं कर रहा मैं, चार लाइन तीन लाइन चार लाइन तीन लाइन ड्रॉ कर रहा हूं। अब मैं क्या करूंगा, चार लाइन ड्रॉ कर, करने की मेरी बारी है।
एक दो तीन। अब बात आती है भाई चौथी लाइन कहाँ ड्रॉ की जाए। देखो आपका ये गलत हो जाएगा, आपका ये गलत हो जाएगा। अब आपके सामने ये और ये बचते हैं, चैलेंज है ना, दो चैलेंज आपके सामने। यार आप एक बात बताओ, जब भी आपने क्वेश्चन को स्टार्ट किया था, जब भी ब्लैक वाला जो पीछे से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है वो इधर लेफ्ट साइड से स्टार्ट कर रहे हैं, फिर कह रहे हैं इधर बना दो। जैसे आपने ये वाली फिगर भी देखी होगी, इस फिगर में भी देख लो, आपका जो ब्लैक वाला जो ऑलरेडी आप यहाँ से देख देख लो, मैं हटा देता हूँ ये जो मैंने ड्रॉ की है। इसमें कहाँ से बना हुआ ट्राइंगल, इसमें जो ट्राइंगल बना हुआ है वो कहाँ से, सॉरी ये जो भी है पेंटागन, ये कहाँ से बना है? एक दो तीन चार पांच, हाँ पेंटागन जो है वो कहाँ से बना है? वो बन रहा है भाई यहाँ से। पहले यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, फिर ये लाइन डाल रहे हैं, फिर ये लाइन डाल रहे हैं, फिर ये लाइन। और ये कैसे पता चला? वो यहाँ से पता चला। अगर ये लाइन पहले खड़ी करते तो वो यहाँ ड्रॉ कर लेते, ठीक है। सेम यहाँ पता चल रहा है अपने को, यहाँ से आइडिया लो कि कहाँ से बन रहा है, तो इस साइड से बन रहा है, इस साइड से बन रहा है, तो मतलब ये वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा और ये गलत हो जाएगा, क्योंकि पेंटागन आपका इस साइड से नहीं बन रहा, ये गलत हो जाएगा। ये आपको थोड़ा सा जजमेंट अच्छे से रखनी पड़ेगी क्वेश्चन के अंदर, समझ गए? बढ़ते हैं आगे ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन पे। ये मुझे सबसे बेहतरीन क्वेश्चन लगा, क्योंकि जो मैंने A B A B C D वाले बताए थे उनके मुकाबले में ये काफी अच्छा क्वेश्चन लगा। क्यों? क्योंकि उसमें सबको पैटर्न समझ आ जाएगा कि अल्टरनेटली काम कर रहा है, बट यहाँ पे चीजें अल्टरनेटली काम नहीं कर रही, इसमें कुछ और ही हो रहा है। चाहे आप देख सकते हैं कि जैसे ट्राइंगल है, वो यहाँ पे ट्राइंगल कांस्टेंट, यहाँ पे भी ट्राइंगल है, बट उसके बाद में वो देखो बीच में आ गया, समझ नहीं आ पाया है ना। तो ये कुछ अलग टाइप का क्वेश्चन है, इसको आप अच्छे समझिए, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आएगा, आप डेफिनेटली कर लो। देखते हैं क्या हुआ है। देखो आप यहां देखो, इस चीज को देखो, ये आपकी फिक्स दिख रही है आपको, दो फिगर में फिक्स है ये चीज। उसके अब ये दो फिगर, ये दो फिगर में फिक्स है। उसके बाद आप ये देखो, उसके बाद आप ये देखो, ये भी यहां है तो ये भी यहां है, ये भी दो फिगर में फिक्स है। इतना तो समझ आ गया कि आप मान लो कि अगर ये ऐसे ऐसे फिक्स थी दो चीजें और फिर ऐसे ऐसे फिक्स थी दो चीजें, तो अब की बार ऐसा होगा कि यहाँ पे टॉप पे टॉप वाली फेमस फिक्स रहेगी, सॉरी, जैसे ये वाली चीज जो है ये फिक्स रहेगी ऊपर, मतलब इधर जो है इधर स्टार, ठीक है, इधर जो ये स्टार सा है ये आ जाएगा, इधर ये क्लाउड सा आ जाएगा, ठीक है, ये देख लो, बस इतना समझ आना चाहिए। ये तो बेस चीज होगी आपकी इस क्वेश्चन को करने की। तो ऐसा कहाँ आ रहा है, स्टार क्लाउड, स्टार क्लाउड, तो आपके ये दो तो चलो आपने भेज दिए, खत्म कर दिए। अब बात आती है इन तीन की। देखो इसमें क्या हो रहा है, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, बहुत शानदार क्वेश्चन है। ये कर रहे हैं भाई आपका क्लॉकवाइज मोशन। देख लो, ये जो स्टार था ये चला गया यहाँ पे, ठीक है, और जो यहाँ पे ये जो रोम्बस या काइट जो थी ये चली गई यहाँ पे इस साइड, ये देख सकते हो आप। और जो यहाँ क्लाउड था वो आ गया यहाँ पे। इन्होंने कर दिया भाई सर्कुलर क्लॉकवाइज मोशन, क्लॉकवाइज मोशन कर दिया। अब इसके बाद में मैंने क्या बोला था कि भाई ये चीज आपकी है फिक्स, ये वाली चीज आपकी फिक्स। उसके बाद ये तीन क्लॉकवाइज मोशन कर रहे हैं क्या, आप खुद देख सकते हो, बिल्कुल करा इन्होंने। क्लाउड चला गया यहाँ पे, ये भाई आ गए यहाँ पे, ये भाई आ गया यहाँ पे, देख सकते हो आप, ये रहे। अब मैंने क्या कहा, अब ये फिक्स है भाई, ये चीज फिक्स है, ये चीज फिक्स है, तो ये करेंगे अब क्लॉकवाइज मोशन, मतलब ये वाली चीज आ जाएगी यहाँ पे, ये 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 इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा, ये अगर इधर आएगा तो ये इधर बना दो, ठीक, ये अगर इधर आएगा तो इधर बना दो, सॉरी ये इधर आएगा, सॉरी वेट मैंने गलत बना दिया थोड़ा सा, एक मिनट, ओ शिट वेट, चलिए मैं ये कहना चाह रहा हूं, मैं ये कहना चाह रहा हूं ये इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा और ये इधर आ जाएगा, क्योंकि ऊपर वाली चीज आपकी फिक्स है, जो फिक्स चीज है उसके सामने क्लॉकवाइज मोशन हो रहा है, बस इतना सा समझ लो। ये इधर आ जाएगा तो आपका ये जो काइट है वो इधर आ गई, ठीक है, मतलब, मतलब ये इधर आ गई काइट, ओके, ये आ गया इधर, ये आ गया इधर ट्रायंगल, और जो आपका ये स्क्वायर है वो आ गया इधर। ऐसा कोई ऑप्शन आप ढूंढ लो, आपका आंसर निकल गया है। कहाँ है ये? ये यहाँ है, ये ऑप्शन नहीं होगा। समझ आया? देखो ये मुझे बहुत बेहतरीन क्वेश्चन लगा, इसको आप एक बार दोबारा समझ लेना, मैं आपको एक बार फिर समझा देता हूँ ये मैंने क्या किया। इसमें मैंने पहले ये चीज देखा, कांस्टेंट है दो बार, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, और इसके जो सामने जितने भी एलिमेंट है, ठीक है, मतलब सबसे पहले मैंने बोला आपको ऐसे करके ये जो है ये आपके कांस्टेंट थे, और ये जो यहाँ हो रहा था ना वो क्लॉकवाइज मोशन हो रहा था, क्लॉकवाइज मोशन कर रहे थे बाकी तीन एलिमेंट।
ठीक है, और बाकी आपने देखा ही है कि कैसे कैसे क्वेश्चन हुआ है। उसके बाद में मान लो अगर यहाँ पे कुछ चीज फिक्स थी तो इसके सामने बाकी तीन क्लॉकवाइज थे। अब जैसे ऊपर के ये, ये जो बाकी तीन एलिमेंट है, एक दो और तीन, ये फिर क्लॉकवाइज मोशन कर रहे हैं। मतलब एक चीज फिक्स है, एक चीज फिक्स है, sorry okay wait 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 है ना, आ, कौन सी स्लाइड पे थे हम? हम थे यहाँ पे ऑन this one, right. देखो एक चीज फिक्स है तो इसके सामने जो तीन एलिमेंट है बाकी वो क्लॉकवाइज घूम रहे हैं, ये, ये और ये, ऐसे करके। चलो आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखते हैं। देखो इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है उसको देख लेते हैं थोड़ा सा। यार ये पेन टैब जो है वो अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है एक्चुअली, पता नहीं कैसे, कुछ हो सकता है ग्राफिक्स की प्रॉब्लम हो। देखो इसमें क्या दिया गया है, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये भी मैं इंपॉर्टेंट मार्क करूँगा आपके लिए, इसको अच्छे से समझना। इसको आप ये देखो, ये अगर जो आपका स्क्वायर बना हुआ है, स्क्वायर को तो आप कंसीडर करो ही मत क्योंकि स्क्वायर तो सब में ही सेम है। हमें ये लाइंस को कंसीडर करना है। मैं इन लाइंस को ना लीनियरली सोल्व कर लेता हूँ। ये ऐसे फिगर के आप छोड़ के लीनियरली सोल्व करते हैं, ऐसे बनी हुई है पहले। उसके बाद मैंने कहा कोई भी एक तरफ आप लाइन ड्रॉ कर दीजिए। जैसे आप पहले तो ये रखो, आपने एक तरफ लाइन ड्रॉ कर दी, सपोज करो आपने इधर कर दी, ठीक है। तो एक तो आपका ये पूरा बॉक्स आपको दिखना चाहिए और दो लाइन लटकती हुई दिखनी चाहिए। देखो ये कि ये पूरा बॉक्स आपको दिख गया, फिर हम और एक लाइन ये लटक रही, एक लाइन ये लटक रही, ठीक है। आपको बस जहाँ आपने ड्रॉ करी है ना उसके बस पीछे की तरफ आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है। अब आपने इधर तो ड्रॉ कर दी, जैसे मैं बता रहा हूँ आपको, अब आपकी ये फिगर है ना, डब्लू सा लिखा हुआ है, अब आपको जो लाइन ड्रॉ करनी है वो अपोजिट साइड ड्रॉ करनी है, अपोजिट साइड ड्रॉ करनी है, मतलब इधर ड्रॉ कर दो, ठीक है। किधर ड्रॉ करोगे? अपोजिट साइड ड्रॉ करोगे। एक सेकेंड, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, समझ रहे हैं। देखो एक बॉक्स आपका ये हो गया, एक बॉक्स आपका ये हो गया, एक साइड आपकी लटकती सी हुई दिखनी चाहिए तीसरी फिगर के अंदर, ये लटक रही है खाली, और दो बॉक्स आपके, दो ट्रायंगल जो आपके वो कंप्लीट से दिखने चाहिए। बिल्कुल सही चल रहे हैं हम, समझ आ रहा है। अब हम बात करते हैं अगली फिगर की। अगली फिगर आपकी कैसी है देखो, आपके सामने ये फिगर फिर नीचे बना लो, इसके नीचे ऐसे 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 और ऐसे ऐसे तो बनी हुई है आपकी फिगर। अब आपको मैंने क्या कहा था, एक लाइन ऐड करो अपोजिट साइड, अपोजिट साइड, इस साइड ऐड कर लो भाई, ये लो, तो आपके तीन ट्रायंगल आपको पूरे पूरे बने दिखने चाहिए फोर्थ फिगर के अंदर।
देखो एक दो तीन फोर्थ फिगर में पूरे बने हुए हैं। मैं इसको फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ और फिफ्थ और सिक्स्थ फिगर कह देता हूं। ये फर्स्ट फिगर होगी, ये सेकंड फिगर, ये थर्ड फिगर, ये फोर्थ फिगर। अब बात करते हैं पांचवी फिगर की। पांचवी फिगर में भी देख लो भाई, ऐसे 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 बना हुआ है। अब आपने इस साइड ड्रॉ करी थी, अब आप इसके अपोजिट साइड एक लाइन ड्रॉ करो, करो आपको पता चलेगा। पेन चेंज करके इस साइड करो, देखो दिख रहा है कि तीन बॉक्स तो पूरे, तीन ट्रायंगल तो पूरे पूरे बनने चाहिए, एक आपकी लटकती दिखनी चाहिए, एक ट्रायंगल, दो ट्रायंगल, तीन ट्रायंगल, एक आपकी अलग से लटक रही है। अब आ जाओ सिक्स्थ, सिक्स्थ वाली में, सिक्स्थ वाली में करोगे तो आप देखोगे, फिर से ड्रॉ कर लो ये वाला पूरा जितना फिफ्थ में था, ऐसा फिफ्थ में बना हुआ है, ठीक है। तो आप एक अलग से ड्रॉ करोगे एक लाइन, ये लो, दो लाइनें लटकनी चाहिए, दो लाइनें साइड में लटकनी चाहिए और तीन ट्रायंगल पूरे पूरे दिखने चाहिए, तीन ट्रायंगल पूरे पूरे दिखने, एक दो तीन चार, ये तो वैसे ही गलत हो गया, ठीक है। एक दो तीन ट्रायंगल दिख रहे हैं बट एक लाइन लटक रही है, ये भी गलत हो गया। एक दो तीन चार ट्रायंगल, ये भी गलत हो गया। एक दो तीन ट्रायंगल और एक ये लाइन लटक रही, एक ये लाइन लटक रही, ये आपको सकते हैं भाई। ये बहुत बहुत मतलब कि अच्छा क्वेश्चन है, मतलब मैं इसको जितने स्टार मार्क करूं उतना अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन को आपको मिस नहीं करना है, ठीक है। बढ़े आगे, चलो ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन पे आते हैं। ट्वेंटी सेवन हो गया, ट्वेंटी एट पे आ गया अभी। Twenty eighth question, twenty eighth question पे देखो, सभी एरो को अपने को इसको हेड टेल वाले को इसको सोल्व करने की जरूरत नहीं है, कोई नीड ही नहीं है। क्यों? ये जो आपका डॉट वाला है इस चीज को मैं कह रहा हूं, क्योंकि सभी में ही नीचे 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 नीचे, तो इसको सोल्व करने की जरूरत नहीं है, इसमें टाइम वेस्ट मत करना कि यहाँ पे 45 घूम गया, ये घूम गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ कि भाई इसका जो फेस है वो किस साइड होना चाहिए। यहाँ तो यहाँ होना चाहिए, देखो आपके सामने दो ऑप्शन है, या तो यहाँ बना दो, या आप यहाँ बना दो, या आप यहाँ बना दो, या आप यहाँ बना दो। ये तीन चार ऑप्शन आपके सामने आ गए। अब आपको ये यही बस सोल्व करना है, चार ऑप्शन में यही दिया गया है। कैसे करेंगे देख लेते हैं। देखो मैं क्या कह रहा हूं, यहां से आपने एरो निकाला और यहां पे पहुंचा, फर्स्ट वाले की बात कर रहा हूं मैं। ये जो आपका ये यहां ये, ये आपका जो सर्कल, ये जो ट्रायंगल बन रहा है, जो आपका शार्प पॉइंट है वो आपका आउटर की तरफ निकल रहा है, निकल रहा है ना। मतलब मैं कह रहा हूं, मैं यहां से एक सेकेंड, मैं ये कहना चाह रहा हूं जो आपका शार्प पॉइंट है, शार्प पॉइंट आपका थोड़ा सा आउटर बाहर निकल रहा है, वो अंदर बंद नहीं है, ठीक है। लेकिन वहीं आप जैसे मान लो मैं ये कहना हूं कि आपका जो एरो पे ही ट्रायंगल बन गया, ये एरो है, इसी की एक लाइन को यूज करके आपने एक ट्रायंगल बना दिया, ठीक है। इसी लाइन को, ये देखो आपने इसको लाइन में यूज किया ना, इसको लाइन में यूज किया और आपने एक ट्रायंगल बना दिया, ठीक है, समझ गए।
ओके, उसके बाद आपने क्या किया, आपने देखा थर्ड फिगर, सेकंड फिगर हो गया, आपको ये चीज समझ आ रही है। आप सेकंड फिगर देखो, फर्स्ट फिगर हो गई आपकी, सेकंड फिगर में आपको ऐसा कुछ दिया गया है, ऐसे करके, ऐसे और फिर ऐसे, जो आपका शार्प पॉइंट है, जो आपका शार्प पॉइंट है वो आपका अंदर की तरफ बंद कर दिया गया। इसको आप शार्प पॉइंट में कंसीडर मत करना, क्योंकि शार्प पॉइंट मैं कह रहा हूं ना, वो शार्प पॉइंट जैसे आप इसको ऐसे समझिए, देखो ये आपकी एरो की लाइन थी, इसकी आपकी जिसपे डॉट बना हुआ है, ये आपका डॉट बना हुआ है, इस पे इसको जब आप यूज करके जब आप ऐसे कर रहे हैं तो आपको शार्पनेस साफ अलग दिखाई दे रही है। लेकिन जब आप ये वाली फिगर पे ऐसे एक अलग से वो बना रहे हैं, अलग से बना रहे हैं, है ना, तो आपका वो शार्प पॉइंट नहीं है। फिर आप इस पे निकाल रहे हैं, फिर आप ऐसे कर रहे हैं, आपने ये एक अलग से लाइन निकाल दी ना, ठीक है। तो इसका ये आपको समझने की पड़, ये आपको खुद समझना पड़ेगा। मैं आपको ये एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा क्योंकि आप, चीज ही ऐसी, ये क्वेश्चन ही थोड़ा सा ऐसा है। मैं तो आपको इस तरीके से समझा सकता हूं कि भाई आपका शार्प पॉइंट जो है वो बंद कर दिया गया और यहां से जो आपका शार्प पॉइंट है वो ओपन है। यहाँ पे आपका शार्प पॉइंट जो है वो बंद किया गया, देखो बंद किया गया है, और यहां से आपका शार्प पॉइंट जो ओपन है बाहर की तरफ निकल रहा है। आप इस तरीके से समझ सकते हैं तो आप इस तरीके से समझ लिए, लेकिन अगर आपको ऐसे समझना है तो देखो इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि ये ऐसे जा रहा है, ठीक है, इसे हो गया। लेकिन अगर आपका ऐसे करके अगर आप इस पे एक और लाइन ड्रॉ करें, परपेंडिकुलर ड्रॉ करें, फिर एक ट्रायंगल बना रहे हैं, तो ये दोनों अलग चीजें हैं। बस आप इस चीज को पहले समझिए अगर इस क्वेश्चन को अच्छे समझना है, ठीक है। अब देखते हैं थर्ड फिगर में। थर्ड फिगर में क्या हो रहा है कि फिर से शार्प पॉइंट बाहर है, जैसे ऐसे किया फिर आपने इसी पे बना दिया। फोर्थ फिगर में क्या हो रहा है कि आपको अलग से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना पड़ रहा है, ऐसे करके परपेंडिकुलर ड्रॉ किया फिर एक ट्रायंगल बनाया। फिफ्थ फिगर में क्या करना पड़ रहा है कि फिफ्थ फिगर में फिर से ऐसे करके उसी पे ही आपने बना दिया, उसी पे ही बना दिया, मतलब ये जो लाइन जा रही थी उसी पे बना दिया, मतलब आपका शार्प पॉइंट बाहर की तरफ लीड कर रहा है, ठीक है। शार्प पॉइंट को आपने बंद नहीं किया। अब जो सिक्स्थ वो होगा उसमें जो आपका शार्प पॉइंट है वो बंद होना चाहिए। शार्प पॉइंट जो है मतलब उसमें आपको परपेंडिकुलर ड्रॉ करना पड़ेगा, फिर एक ट्रायंगल बनाना पड़ेगा, तो शार्प पॉइंट जो है वो बंद होएगा। तो मतलब शार्प पॉइंट अगर बंद है तो ओपन तो नहीं होना चाहिए। देखो शार्प पॉइंट बाहर जा रहा है, गलत, शार्प पॉइंट जो है वो बाहर जा रहा है, गलत। अब बचते हैं आपके सामने ये और ये, दो ऑप्शन बचते हैं, दो ऑप्शन बचते हैं। अगर आपने इतना कर लिया तो आपका काफी हद तक क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब मुझे एक बात बताओ, मैं आपको यहां से देखो, यहां से बताता हूं, ये ये क्या है, आपके डॉट के पास में एक ट्रायंगल बना हुआ है। ये क्या है, आपके डॉट के पास में दो ट्रायंगल, डॉट के पास में ट्रायंगल बना हुआ है। ये आपकी टेल पे ट्रायंगल बना हुआ है, ये आपकी टेल पे ट्रायंगल बना हुआ है। देखो जैसे ही आप दो दो का पैटर्न पकड़ सकते हैं, दो बार टेल पे बना हुआ है, दो बार हेड पे बना है और उसके बाद दो बार आपका टेल पे बना है। अब जो बनेगा, अब जो बनेगा वो किस पे बनेगा भाई? अब जो बनेगा वो बनेगा हेड पे, हेड पे बनेगा। हेड पे बनेगा मतलब यहाँ बनेगा, यहाँ नहीं बनेगा, टेल पे नहीं बनेगा, हेड पे बनेगा। ये इसका सॉल्यूशन था। तो थोड़ा था मतलब ऐसा क्वेश्चन जो आपको एग्जाम में दुखी कर सकता है, ठीक है। ये भी आपका बहुत मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप इसको समझ पा रहे हैं तो मतलब आपका काफी हद तक चीजें आपको मतलब समझ आई है, ठीक है। FIGURE SERIES में ये मिसलेनियस क्वेश्चन होते हैं जो अक्सर थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट कर जाते हैं। बढ़े आगे ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन करते हैं। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, काफी दुखी किया था इस क्वेश्चन ने बच्चों को। मैं इसमें कैसे बताऊँगा आपको, मार्किंग कर लेते हैं। तो मैंने इसको वन मार्क कर दिया, इसको दो मार्क कर दिया, या फिर मार्क ऐसे कर लेते हैं, ऐसे ऐसे जस्ट बिना पॉइंट के तीन चार पाँच छ सात आठ, ऐसे मार्क कर लेते, ठीक है। अब देखो इसमें क्या हो रहा है, आपका जो मार्किंग है वो यहाँ से यहाँ पे सीधा एक भी पॉइंट नहीं छोड़ा, यहाँ पे इसके सामने आ गया। मैं इसकी बात कर रहा हूँ, इसको, इसको लिंक कर दो आप बस, ठीक है, इसको लिंक कर दो। चलो आप वैसे मार्किंग पॉइंट से कर लोगे तो ठीक रहेगा, थोड़ा आपके लिए समझाना मेरे लिए भी आसान रहेगा। एक दो तीन चार पाँच छह सात और आठ ऐसे कर लो। बी से बीच में से जो पॉइंट निकल रहा है वो पहले दो पॉइंट दो पे है। First figure, second figure, third figure, fourth figure and then fifth figure जो हमें निकालनी है। फर्स्ट फिगर में जो बी का बीच वाला पॉइंट है वो दो पे है। सेकंड फिगर में बी का जो बीच वाला पॉइंट है वो तीन पे है। फोर्थ फिगर में जो बी का बीच वाला पॉइंट है वो कहाँ पे है, कहाँ पे है, वन टू थ्री फोर फाइव पे है। फोर्थ फिगर में जो ये पॉइंट है ये कहाँ पे है, वो यहाँ पे है, मतलब फोर, सॉरी फाइव था ये, सिक्स सेवन एट। अब जो फिफ्थ में आना चाहिए वो कहाँ आना चाहिए, एक दो तीन चार, बारह पॉइंट, बारहवें पॉइंट पे आना चाहिए। मतलब बारहवां पॉइंट कहाँ होगा? अगर आप इसको, अगर आप इसको आठ कह रहे हैं, आठ नौ दस ग्यारह बारह, मतलब कि कहाँ होना चाहिए आपका, बारह पे होना चाहिए। मतलब अच्छा सॉरी ये थर्ड थी आपकी, sorry first second third fourth fifth, ये आपकी सिक्स्थ फिगर। ओके, हमें एक फिगर और बनानी पड़ेगी।
सिक्स्थ फिगर आपकी यहाँ पे आएगी, ठीक है। तो जो वो फिफ्थ में बारह पे होना चाहिए। अब जो आपका वो पॉइंट आना चाहिए वो सेवनटीन्थ पॉइंट पे आना चाहिए, मतलब आपको पाँच पॉइंट लीव करने पड़ेंगे बीच में, पाँच पॉइंट। तो बारह कहाँ है देखो भाई, नौ, हाँ sorry, आ, third, fourth, fifth, sixth, seventh, कुछ मिस्टेक हो रही है क्या? ठीक है, मैं एक बार इसको, एक बार मार्किंग को मैं अच्छे से करता हूँ, वेट, थोड़ा मार्किंग अच्छे से नहीं किया हमने, मार्किंग प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है, वेट करो। चलिए मार्किंग अच्छे से कर लेते हैं, क्योंकि मार्किंग अगर आप अच्छे से नहीं करेंगे तो मैं ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा समझाने में। दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात और आठ। देखो दो के सामने फर्स्ट फिगर की बात कर रहा हूं, फर्स्ट फिगर आपका जो पॉइंट है वो दो के सामने, ठीक है। सेकंड को समझेंगे अच्छे से, कहाँ है आपका पॉइंट? तीन के सामने, मतलब यहाँ पे तीन लिखा हो ना, तीन दो एक ऐसे करके तीन के सामने। अगर मैं थर्ड फिगर की बात करूँ, थर्ड फिगर की बात करूँ तो कहाँ है? फोर्थ, फिफ्थ, पाँचवें पॉइंट के सामने। अगर मैं बात करूँ फोर्थ पॉइंट की, फोर्थ पॉइंट पाँच, यहाँ पे पाँच था, यहाँ छह था, यहाँ सात था, यहाँ आठ था, आठ के सामने ही, आठ यहाँ पे आठ होता है, ठीक है, आठ के सामने। तो जो फिफ्थ फिगर होगी, फिफ्थ फिगर होगी उसमें क्या होगा? बारह के सामने। भैया बिल्कुल यहाँ पे नौ, दस, ग्यारह और बारह आएगा, यहाँ पे बारह। अब छठी में क्या होना चाहिए वो बता दो, एक, दो, तीन, चार, पाँच का गैप छोड़ के सत्रह पे होना चाहिए, मतलब ये पॉइंट भी लीव कर दो, तेरहवां, चौदहवां, पंद्रहवां, सोलहवां, सत्रहवां, इसके सामने उसका मुँह खुलना चाहिए। इतनी चीज समझ लो पहले, इतनी चीज समझ आ गई, मतलब ये आपका ऑप्शन नहीं है, ये आपका ऑप्शन नहीं है, इस पॉइंट के सामने उसका मुँह होना चाहिए, इस पॉइंट के सामने, बस इतना समझ आ गया। अब बात आती है कि भाई इनमें से क्या होगा, ये होगा या ये होगा, इसको समझते हैं, इसको अच्छे समझेंगे प्यार से। देखो इस बी का जो आ, आप ऐसे कह लीजिए जो बबल्स हैं बी के, वो अंदर की तरफ खुल रहे हैं ना, अंदर खुल रहे हैं, अंदर, बाहर नहीं जा रहे। और यहाँ पे जो बी का है वो बाहर जा रहे हैं, बाहर छोटे, या फिर ऐसे कह लीजिए इसको मेजर आर्क कर लो, माइनर आर्क, कुछ कैसे भी समझ सकते हैं। बी के जो बबल्स हैं वो अंदर की तरफ है, अंदर की तरफ है, बड़े बड़े आ, बड़े एरिया की तरफ है, इस साइड है, ठीक है। और उसके जो बी के आ, अगले वाले बी के हैं वो छोटे एरिया की तरफ है, इस साइड है, मतलब बाहर की तरफ जा रहे हैं, फिर बड़े अंदर की तरफ जा रहे हैं, फिर बाहर छोटे एरिया की तरफ, ठीक है, छोटे एरिया की तरफ, फिर बड़ा, फिर छोटे एरिया की तरफ। तो छोटा एरिया, ये तो बड़ा एरिया है, इसकी तरफ तो नहीं होंगे, छोटा एरिया कौन सा है, इसकी तरफ आ जाएँगे, इसलिए इसका आंसर ये हो जाएगा और ये नहीं होगा। समझ गए? मैंने कहा बी का मुँह कहाँ ओपन है, मैं फिर से थोड़ा सा समझा देता हूँ ये वाला क्वेश्चन।
बी की आपको फेस अगर डिसाइड करना है आपको, रुको मैं नंबरिंग हटा दे रहा हूं एक बार, क्योंकि अगर आपने वो नंबरिंग वाला समझ लिया हो तो आपको थोड़ा सा ये चीज आसान हो जाएगी समझने में। जैसे बी के जो बबल्स हैं, बी के मैं बबल्स इनको बोल रहा हूं, ठीक है, ये चीज जो है ये कहाँ खुले हुए हैं, बिग एरिया की तरफ, बड़े एरिया की तरफ, और ये स्मॉल एरिया कह रहा हूं मैं इसको। यहाँ पे स्मॉल, यहाँ पे बिग की तरफ था, यहाँ पे बिग, यहाँ स्मॉल, यहाँ बिग। तो यहाँ पे जो आना चाहिए बी का फेस वो स्मॉल की तरफ खुला होना चाहिए, तो स्मॉल यहाँ है, इसलिए ये आंसर। ठीक है, समझ पा रहे हैं? थोड़ा सा मुश्किल है एग्जाम में ये क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन हो पाना मुश्किल होता है, इसीलिए हम इसको घर पे आपको दे के प्रैक्टिस करवा रहे हैं। तो जो भी ऐसे क्वेश्चन आपको मिलते रहे आप प्रैक्टिस करते रहिए। ठीक है, ओके, 29 क्वेश्चन समझ आ गया। बढ़ते हैं आगे थर्टीएथ क्वेश्चन की तरफ। थर्टीएथ क्वेश्चन में देखो क्या हो रहा है। अपन पहले करते हैं एरो को डिस्कस, जो ये सॉरी ट्रायंगल या एरो कुछ भी कह लो आप इसको, ये इस चीज की बात कर रहा हूं मैं। इसकी पोजीशन अगर अपने को पता चल रही है तो पता चल जाएगा भाई कहाँ पे है। फर्स्ट सेकंड, सेकंड इसको बोल लो, थर्ड बोल लो इसको, फोर्थ बोल लो इसको, फिफ्थ बोल लो, सिक्स्थ बोल लो, सेवंथ बोल लो, एट्थ बोल लो। 8 पॉइंट निशान मार दिए मैंने। फिर फर्स्ट से सेकंड पे, फर्स्ट से थर्ड पे जा रहा है वो, ठीक है, फर्स्ट से थर्ड पे जा रहा है, फिर थर्ड से कहाँ आ रहा है, थर्ड से आ रहा है सिक्स्थ पे। पहले तो 2 का गैप दिया, फिर 3 का दे दिया, फिर क्या कर रहा है, फिर आ रहा है वो छह से, छह से आ रहा है 8 पे, 6 से 8 पे, फिर आ रहा है 8 से कहां पे, इसको 11 बोल दो भाई, 11 पे आ रहा है। फिर कहां आएगा, एक छोड़ देगा और इधर आ जाएगा, बस ठीक है, तो 11 से 13 पे आ जाएगा। मतलब क्या हो रहा है कि 2 का गैप, 3 का गैप, 2 का गैप, 3 का गैप। तो यहाँ पर पोजीशन पता चल गई मुझे कि यहाँ पे बनेगा, तो इनमें सब में यही दिया हुआ है। लेकिन मुंह कहाँ होएगा वो बताना जरूरी है। मुंह देखो, मैंने कहा जब ये यहां बन रहा था तो इसका मुंह अपोजिट साइड की तरफ था, जब ये इधर बना तो इसका मुंह भी अपोजिट साइड की तरफ था, जब ये यहां बना तो इसका भी मुंह अपोजिट साइड की तरफ था, जब ये यहां बना इसका मुंह भी। और अब ये जब आप यहां बना रहे हैं, ये अपोजिट साइड है, इधर ही बनेगा। बनने को इधर इसलिए नहीं बना, अगर आप डिटेल में देखेंगे तो पॉइंट्स की मार्किंग आप अच्छे से करेंगे तब आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आएगा। ठीक है, तो ये यहां बन गया। ठीक है, अब बात करते हैं इसकी, आपकी डंडी कहां होनी चाहिए, डंडी कहां होनी चाहिए उसकी बात करते हैं। जब आप इसको अच्छे समझेंगे और अच्छे समझाते हैं, मैंने जो इसको बोला आप इस फिगर को, पहली फिगर को बाहर निकाल लीजिए, इसमें आपकी डंडी दी गई है यहाँ पे। आप एक काम कीजिए, आप इसको मार्क कर लीजिए ए, B C and D. इसको बहुत आपको आराम से समझना है। जब आप बी डी को आप क्लॉकवाइज रोटेट करके देखिए, बी डी को जब आप क्लॉकवाइज रोटेट कर देंगे, जब आप बी डी को क्लॉकवाइज रोटेट कर देंगे तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा कि ये थोड़ा ऊपर उठा हुआ है, ठीक है। सपोज करो आपने बी डी यहां रख दिए, ठीक है, आपके बी डी यहां आ जाएंगे, सॉरी, और ये आपका बी ऊपर इधर आ जाएगा, ये आपका सी हो जाएगा, ये डी हो जाएगा, ये ए हो जाएगा, है ना। जब आप मूव करा देंगे थोड़ा क्लॉकवाइज तो बी डी ऐसा हो जाएगा, तो भी ऐसा ही मुंह है, ऊपर की तरफ है, मतलब राइट साइड की तरफ इंक्लाइंड ही है। मतलब ये जो डंडी है इसका फेस जो है वो राइट साइड इंक्लाइंड है, समझ रहे हैं ना आप इतनी बात। उसके बाद जब आपको इसको फिर घुमाएंगे, जब आप इसको फिर से घुमाएंगे तो आपको फिर पता लगेगा कि इसका फेस जो है घुमाते घुमाते जब बी डी को घुमा रहे हैं आप, सिर्फ इसको इसको रोटेट कर रहे हैं, जब आपको फिर घुमाएंगे तो आपको पता चलेगा कि वो चीज जो है यहाँ पे ऐसे है, ठीक है। फिर ये घूम के पूरा पलट जाएगा, फिर वो चीज यहाँ आ जाएगी, ठीक है। उसका जो फेस जो है, वो जो फेस है, जो इस डंडी का फेस है, वो हमेशा इसी तरफ इंक्लाइंड रहेगा। जितना भी आप इसको घुमा के देखेंगे, कोई भी आप एक चीज एक पेज पे ट्राई कर सकते हैं, ये चीज एक डंडी चिपका लो पेज पे, ये क्योंकि थ्री डी की चीज है, इसको ऐसे टू डी पे समझा पाना थोड़ा सा मुश्किल है, बट मैंने आपको बोला कि आप यहां से थोड़ा समझने की कोशिश करो। ए बी सी डी एक स्क्वायर बनाओ, उसके अंदर बी डी एक डायगोनल बनाओ, उस पर एक डंडी बना दो, यहाँ पे चिपका लेना एक साइड में डंडी, और फिर बी डी के अराउंड आप उसको बी डी के अराउंड रोटेट करके देखना, आपको ये डंडी जो है वो आपको एक ही दिशा में दिखेगी। वो कौन सी दिशा होगी, इस टाइप की दिशा में, कि पहले ऐसे है, फिर ऐसे है, फिर ऐसे है, फिर ऐसे है, फिर उसका मैं ऐसे, मतलब वो कभी भी ऐसा फेस नहीं रखे जो फोर्थ में दिया गया है, ठीक है। तो वो ये बनेगा, ये नहीं, नहीं बनेगा, ये भी नहीं बनेगा। अच्छा, डंडी की लोकेशन आप कैसे सेट करोगे वो आप देख लो यार, यहाँ पे पांच पे है, फिर चार पे पहुंच गई, ठीक है, फिर आपकी दो पे आ गई, दो छोड़ दिया, फिर उसके बाद कहाँ पे आ गई, सात पे आ गई, एक दो छोड़ दिया, फिर एक भी नहीं छोड़ेगी, छह पे आ जाएगी। ऐसे कर रही है, पहले एक छोड़ रही है, पहले एक भी नहीं छोड़ रही, बगल में आ रही है, फिर एक छोड़ रही है, फिर वहां पे आ रही है, फिर दो छोड़ रही है, फिर बगल में, मतलब इस तरीके से मूव कर रही है, एक फिक्स पैटर्न के साथ मूव कर रही है, ठीक है। थोड़ा टाइम के चलते मैं आपको ये क्वेश्चन डिटेल में नहीं समझा पा रहा हूँ, क्योंकि आप थोड़ा सा खुद भी कर सकते हैं। डंडे की लोकेशन को आप थोड़ा सा रोटेट करके देखिए, आपको पता चल जाएगा। और ये क्वेश्चन थोड़ा सा थ्री डी के वे से ही आपको समझ ज्यादा अच्छे से आएगा, बेटर वे से आएगा, ठीक है, क्लियर है। तो इसमें हमने अभी आज जो जितने भी क्वेश्चन डिस्कस किए, तीस के तीस क्वेश्चन जो हैं वो हमने FIGURE SERIES के अच्छे क्वेश्चंस डिस्कस किए। बीच बीच में थोड़े क्वेश्चन इजी थे, वो इजी नहीं थे इस प्रकार से जब आपके सामने एग्जाम में आते हैं तब भी आपसे हो पाने मुश्किल है, लेकिन आज आपकी थोड़ी सी प्रैक्टिस ज्यादा अच्छी हो रही थी तो आप उसको जल्दी से भी कर पा रहे थे। जो स्टार्टिंग में मैंने जैसे इस टाइप के क्वेश्चन करवाए, देखिए आ, जो ये वाले क्वेश्चन थे इस टाइप के ग्यारह, दस, नौ, आठ, सात, ये जो क्वेश्चन है ये मोस्टली स्टूडेंट को परेशान करते हैं। इन क्वेश्चन को आपको बहुत अच्छे से समझ के करना है, ठीक है। इन क्वेश्चन में आपको लापरवाही नहीं करना। आपने जितनी भी वीडियो देखनी है जितना भी देख लीजिए, लेकिन जब उसके बाद में प्रैक्टिस लें, आपको वीडियो की हेल्प नहीं लेनी है, फिर आपको अटेम्प्ट खुद करके देखना है, पता चलेगा आपको उससे कि आप कितना सीखे, ठीक है। अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत रहती है फिर से आप ये वीडियो देखिए, क्योंकि इस वीडियो के अलावा मुझे नहीं लगता कि आपको कहीं और जाने की जरूरत है। नंबरिंग कर लो, अगर नंबरिंग से क्वेश्चन सोल्व हो रहे हैं, और अगर नंबरिंग से क्वेश्चन सोल्व मतलब कि आपको देर लग रही है तो भाई फिर वो एरो बना के आप माइंड में ऐसे सोल्व कर सकते हैं। आप एक बार प्रैक्टिस जरूर करना, कोई भी प्लेटफॉर्म से किसी भी टाइप से क्वेश्चन उठा के ऑनलाइन आप क्वेश्चन उठा लेना FIGURE SERIES के, और फिर बताना कि आपको कितना ज्यादा कैसे कैसे इंप्रूवमेंट हुई है। comment सेक्शन में जरूर बताया करो, थोड़ा सा इससे क्या होता है कि हमारा भी मोटिवेशन जो है अप होता है कि आप लोगों को कितना समझ आ रहा है कितना नहीं आ रहा। तो कोई क्वेरी होती है आप पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ग्रुप्स भी है हमारे, और आप Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हो हमारे, जो कि है endgame SSC नाम से, है ना। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको अवेलेबल रहता ही है, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्कशन ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं कोई डाउट पूछने के लिए। और बाकी पढ़ते रहिए, चैनल को अच्छे सब्सक्राइब करके रखो यार, क्योंकि कोई भी वीडियो डलती है तो सबसे पहले बेल नोटिफिकेशन भी लगा के रखो ताकि नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जाए। और लास्ट का टाइम है, एक हफ्ता दो हफ्ते आपके पास बचे हैं मुश्किल से बीस एक दिन, उसको आप अच्छे से आप अपनी स्टडीज में लगाइए, इधर उधर आपको ज्यादा भटकने की जरूरत नहीं है। और जो मटेरियल है वो आपको इस चैनल पे रीजनिंग का प्रॉपर मिल ही रहा है। कुछ एक आध कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक रह गए हैं तो कोशिश करेंगे कि एग्जाम से पहले आपको क्लियर या कवर करवा सकें, और अगर नहीं कर पाते तो यार जितना पढ़ा है आप उसमें से भी अच्छा स्कोर कर देंगे। तो अपने आप को डाउन फील नहीं करवाना, ठीक है, पढ़ते रहिए बस, और वीडियो को शेयर करो मैक्सिमम टू मैक्सिमम जितना हो सके, क्योंकि बहुत ज्यादा मोस्ट अवेटिंग ये चैप्टर था, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन यहीं तक रखते हैं और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। देखते हैं भाई कैसे ला पाएंगे, क्योंकि अभी बहुत कम टाइम है एग्जाम में। उससे पहले अगर कोई वीडियो ला पाए तो लेके आएंगे, लेकिन तब तक के लिए all the best for your exam, पढ़ते रहिए। Thank you, bye bye, take care.